गुड बॉर्णिंग आज हम लोग स्टार्ट करेंगे कल्चर टॉपिक है स्क्लप्चर एन आर्टिटेक्चर इसक्लप्चर एन आर्टिटेक्चर इसमें स्टार्ट करते हैं हम लोग प्रहें टॉपिक है मेगालिथ मेगालिथिक कल्चर मेगालिथिक कल्चर यह में डी जो र मेनहियर्स मिल ले हैं यह मैनहियर्स जो हैं यह मोनोलिथिक स्लैप्स हैं जो इरेक्टेड हैं अब अब दा ग्राउंड जमीन में खड़े तरीके से लगाए गये थे और मेबी स्मॉल और जाइगेंटिक इन हाइड बहुत छोटे भी हैं और जाइगेंटिक भी देखने को मिल पौथा पूता मला जो हैं यह पौइंद अब कोबड इस्टोन स्टेक्चर का और यहाँ पर पॉइंट फॉंटिंग टू एग्जिस्टेंस ऑ इस टेक्चरद गरेवियार्ण यहांप ऐसा रगता है इसा तर्चर गेर वियWait था और प्रे इस्टेरिक सिवलाइजेशन डेटिंग लगवग 3,000 साल पहले हैं यह जो मैंने हैर्स हैं यह largest ever recorded मैंने हैं करेला में करेला में सबसे ज्यादा अगर मैंने हैं पाए गए हैं तो यहीं पे पाए गए हैं यह मैंने हैं जो हैं इंडमिक हैं तो सर्टन रीजिन्स ओनली और यह बेसरे आर फूचर ऑफ मेगालिथिक काल्चर मैं है जो हैं बहुत ही अंडविक हो चुके हैं इस रीजिन में और यह इनकी फीचर है वो विल्कुल मेगालिथिक क् ganhar जैसी है मैद कम डिखर इंडिया का वाया समस्जते हैं पहले मेगालिथिक पहले खाली हम लोग पढ़ें with them. Megalith जो है इसमें इंक्ल्यूट किया गया है different kind of monuments जो कहते हैं जिन में एक thing common थी वो यह जितनी भी थी सब roughly dress dress करी गई थी slab of stone से यह जितनी भी थी उसमें समें देखा गया कि यह made of large roughly dressed slab of stone यह जो monuments हैं यह found पाएगे east part of world, east part of the world in Europe, Asia, Africa and Central and South America. Indian subcontinent में जो Megalith पाएगे इन far south में मिले हैं Dekan plateau में और जो विंद्या अरालवरी range and north west में भी मिले हैं. Megalith north west में भी मिले हैं Megalith side जो हैं इंडिया में यह dated लगबग period ranging from 1300 BC से लेके 12 century तक पाए जाती. Megalith Megalith जो हैं विद्याज में refer to pre iron यहाँ पाएगे पाएगे चार को लिथिक content से पहले पाए जाती थी और यह Peninsular India जो है associated है with iron period से जो practice थी making Megalith continuous रही अमंग certain tribal communities में ट्राइबी communities में और इंडिया जिसे खासी आसाम खासी मेगालिया में खासी आसाम में खासी आसाम खासी ऑफ आसाम एंड मुंदा उफ च्छोटा नागपुर प्लैटू तो यह जातर मुंदाज में और खासी में कोमन रही Megalith remain certain burial style इन में होती है जो कि इमर्ज different time में in different places और continue रही फॉर कुट सम टाइम्स जो जिन थी सम और जिन जो थी सम आफ दीज बरियल प्रैक्टिस जो थी कैन बी ट्रेस्ट टू ए नॉन लिथिक नॉन नॉन नियो लिए नियो नियो लिथिक चारकोलिथिक कंटेंट जो फॉर इंस्टेंट जो पिट और अंस मिले हैं जो पिट और अंस बरियल्स मिले हैं साउथ हिंडिया में वो नियो लिथिक चारकुलिथिक साइट जो नियोलिथिक और चारकुलिथिक जो साइट हैं और दो बरियल मार्क्ट हैं बाइदे स्टोन जो की फाउंड एड वट वट अंगल वट अंगल वट अंगल वट गल करनाटका में यहां पर क्या कहते हैं जो भी अनलाइक जो बरियल्स थे नियोलिथ मिली है living living हैं और डेट भी थे ए और सिगनिफिकेंट है जो इंडिकेट करता है शिफ्ट इन दर शोशल और्गनाइजेशन इससे पता चलता है कि कैसे सोशल और्गनाइजेशन में शिफ्ट हो रहा था तीन बेसिक टैप ओफ मेगालिथ जो हैं जिसमें चेमबर टॉम हैं एक Unchamber Tom है Megalithic are not connected with burials इसमें Chamber Tom Unchamber Tom या मेगालिथिक जो connected नहीं है बरियल से Various टाइप आप मेगालिथिक Monument जो है Found जैसे Manhares Various टाइप के Megalithic Megalithic Monument पाया जा जिसे Manhares Doll, Menoid, Dolmanoid, Cist, Dollman या फिर Topical पायाते हैं मेगलिथिक जो भारत में मेगलिथिक in India cannot be treated as representing a single homogeneous and contemporous culture मेगलिथिक जो भारत में पायाते हैं उनको हम cannot be treated as single, single treat नहीं कर सकते नहीं homogeneous और नहीं contemporous culture अब टाइप ओफ मेगलिथिक monuments जो इंडिया मिलती हैं मैंने हैरे में एक पत्तर सीधा खड़ा रहता है डॉल्मनयओ में नॉइड में एक और Office लूमन ब उसमें दो पत्थर और रखा जिसे कहा रहेता है तोपीकल में एक पत्थर होता है और उसे उपर एक छटरी बनी यह थी इसे मश्रॉम लैइन आ से 16 लाइमेंट होता है जिसमें स्टोर disp होते हैं लाइन से लगे रहे तब से पत्थर होंगे और उसमें एक बीच में जाने का रास्ता होगा इसे कहते हैं पोल्ट पोल्ट चारो तब से पोल्ट बना होगा उसमें एक होल होगा सिस्ट तो मैं एक पत्थर होगा डॉलमाइड में गुफानुमा होगा टोपिकल में मश्रूम होगा टोपिकल में मश चौवकांडी स्थुपा चूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूचूच ट्रीक्टिर है जो क्राउंड विद एन ओक्ता ओक्ता होनल टावर जिस पर एक ओक्ता होनल टावर बनी है और यह जो इस्तुपा है इसे बनाया था अशोक ने और ओक्ता होनल जो टावर है अंदर टॉप पर जो बना है यह मुगल मॉनिमेंट है बिल्ट करें गई थी 1588 में और यह कॉमेंट कॉमेंनमोरेट किया था हिमायू की विजिट में जब हिमायू यहां पर विजिट करें थे तब इसे बनाया गया था तो ओक्ता होनल टावर है यह हिमायू के दौरान बनी थी जब विजिट करें थे लेकिन जो इस तूप है यह बिल्ड किया गया था शोक क पर इसी पत्ताना यह जो डिनोट करता है प्लेज जहां पर होली मैन फैल टू हर्थ जहां से इसी पत्त्रना जो यहां से होली है फोली मैन फैल टू अर्थ साइट ऑब बुद्धिसम भी है बुद्धा लॉर्ड बुद्धा जो थे यहां से डिलीवर करें थे अपनी कहते हैं धर्म चक्र परवार्दना कहा जाता है जो धम धर्म में धमेक घंधम का इस्तूपा धर्म चक्र इस्तूप धर्म धर्मेक इस्तूप यह ठर्म देश सल्ट जहां पर लोर बुद्धा ने अपना फ्रस्ट उप्डेश दिया था और यह है 500 साल 500 साल पहले 500 500 सेंचुरी में बनाया गया था और ये जो है कॉंस्ट्रक्शन ये एंपरर अकबर ने करवाया था 3rd सेंचुरी बीसी में अब मूल गंध कुटी विहार ये जो प्लेस है लौड बुद्धा जहां लीव रहते थे और जहां विजिट करें थे सहार नाद में बोधी ट्री जो है ये एक ट्री है जो लोकेटेड नियर मूल गंध कुटी विहार जो है उसी के पास ये बोधी ट्री प्लांटेड है जो ब्रांच है फ्रॉम श्री महा बोधी ट्री ओफ अरुनाध पुरा श्रीलंका अनुराध पुरा जो है श्रीलंका में वहां से एक ट्री लाया के एक छोटी सी ब्रांच लाके फ्रॉम श्री महा बोधी ट्री जो था अरुनाध पुरा श्रीलंका से लाके यहां पे लगा है तो आशोख का फिलर जो है मार्क करता है psyौ का फिलर जो है मार्क करता है जब विजिट हुई थी किंग ठीफ कर सानात यशोख का बिलर सानात में जो है यह न b adjust ऑफ तब हुआ तरह जब वहां पे एक रहे थे वह फफन्न और 50 मीटर लॉंग पिलर है और पचास मीटर लॉंग पिलर है और हैस फूर लाइन जिसमें फूर लाइन से टॉप पे टॉप पे फूर लाइन से और और फूर एनिमल्स एड़ बिलो चार एनिमल्स नीचे है जिसमें बुल है इसमें बुल है लाइन है लाइन है लाइन है लाइन ह हर्स हेलिफांट और हर्स और बुल और लैन जो अधर फोड जो फोर रिप्रेजेट हो रहे हैं फ्रेज़स ऑफ दा लॉड बुद्धाश लाइव यह चारो जो है एनिमल लॉड़ बुद्धा की लाइव से रिप्रेजेट करते हैं सा इट ऑफ इसाइट फॉर जैनिसम यह ब सबसे नीचे जो था सबसे नीचे अगर हम देखें इस जो गेट होता है उसको हम कहते हैं तोरन गेट जो होता उसको तोरना कहते हैं इस तोरन पर क्या होते हैं बहुत सारी चित्रकाली देखने को मिलती है बहुत सारे कर्व देखने को मिलते हैं बहुत सारे जो बुद्धा से जितने उनकी Life से लिडेटर चीज़े हैं वह दिछाए गई है और फिर रेलिंग होती है जिसे वेदिका कहते हैं जिसे क्या कहते हैं वेदिका के अंदर एक स्पेस होता है जिसे मेंदी कहते हैं मेंदी मेंदी का वेदी का के बाद मेंदी फिर एक रेलिंग होती है और फिर एक रेलिंग होती है वहाँ पर उसके अंदर फिर से क्या कहते हैं एक अंडा होता है अंडा का सैमी सर्कल अंडा कहते हैं और अंडे के उपर क्या होता है एक हर्मिका होती हर्मिका जो यह जो अंडा के बाहर और यह जो वेदिका के अंदर एक रास्ता होता है जिसे कहते हैं प्रदिक्षिना पत्थ प्रदिक्षिना पत्थ इसमें चाओ तब उहमा जाता है इसलेक्स को प्रदिक्षिना पत्थ कहते हैं Archaeological Survey of India, यह Ministry of Culture में आता है, यह Premier Organization है for Archaeological Research के लिए प्रोटेक्शन करता है, culture जो heritage है of the nation, regulate करता है जितनी भी archaeological activities होती ही in the country, as पर जो provision दी गई है, ancient monuments and archaeological site and remains act, इसे आमसर कहते हैं, आमसर, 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 एक्ट 1958 का, तो ancient monuments, जो ancient monuments हैं और जो archaeological sites है and remains act, इसको 1958 के हैं, इसी के according यह regulate होता है, यह जो है regulate करता है, antiquities को, यह it also regulate antiquities and art treasure act 1972, यह दो एक्ट के दोरा regulate होता है, एक तो बताया गया ancient monuments and archaeological site and remains act 1958, और दूसा जो हता है, regulate करता है, antiquity and art treasure act 1972, यह found हुआ था 1861 में, 1861 में, 1861 में by Alexander Cunningham, Alexander Cunningham के दोरा, who also became its director general, जो इसकी director general भी रहे हैं, ancient monuments and archaeological sites and remains act 1958, जो है ancient monuments and archaeological sites, जो which are of historical, archaeological and artistic interest की जो होती है, यह जो existence for not less than 100 years, can be declared as a site of the national importance, जो 100 साल, जो जिनकी existence 100 साल से पहले की है, existence for not less than 100 years, may be declared as a site of national importance, और next इसमें देखते हैं, जो protection है और जो maintenance है, monuments की declared as a site of national importance, यह जो है, archaeological survey of India करता है, by way of structural repairs की दोरा, chemical preservation करी जाती है, और environmental जो development है, around the monuments, यह भी regular ongoing process यही करता है, other important इस्तुपा की बात करें तो, सांची इस्तुपा जो की एक oldest structure है इंडिया में, और commissioned हुआ था 3rd century BC में, by emperor of, emperor अशोक ने करवाया था, यह believe किया जाता है, during the region of shunga, shunga emperor जो pushmati shunga था, उसने vendalist, vendalist, vendalist कर दिया था, उसके while under agnimitr shunga, agnimitr जो shunga थे, जो संथे pushmati shunga के, it was refurnished, उसने refurnished करा था, और सत्वाहना period के दोरान, जो the gateways, जो उसमें तोरण लगाया थे, gateway और जो baloo straight, design between the railings, जो थी, was built, build, सत्वाहना ने तोरण जो gateway थे, और जो baloo straight थे, यह build किया था, highly decorate भी कराया था, और जो gateway थे, commission, जो gateways थे, उसमें, कहते हैं, narrative structure भी देख, उसने बनवाया थे, और जो figure थी, Lord Buddha की, वो curve की गई थी, in these structure, canopy में, जहाँ पर बोधी tree जो है, at the point of alignment, जो बोधी tree है, वो alignment का प्रतीक था, various जो event थे, life और बुद्धा की, वो भी curve किये गए थे, इस तोरण में, सांची सत्वाना ने कर आया था, और सांची इस तुपा जो है, वो four beautifully curved torrents है, चार gate है, torrents जो जहें कहरे हैं, which depict various जो events है, life, बुद्धास के life का, और जातक, जातक stories जो है, उनसे लिया गया है, ये enlisted है, UNESCO World Heritage Site 1989 से ही, ये World Heritage Site है, बरहूत, बरहूत जो है, बरहूत जो है, जो इस तुपा है, बरहूत का, ये between इलहाबाद और जवलपूर सिचुएटेड है, इन दे इस्ट वाइल, नगोड इस्टेट, जो है मद्धिपदेश का, और ये probably build हुआ था, 150 BC, during the sunga period, ये भी sunga period के दौरान बना था, और ये जो है, curve out किया गया, red stone से, ये जो site discover की गई थी, Sir Alexander Cunningham, 1873 में बना था, narrative जो belief पायाता है, बरहूत में, ये artisan जो है, यूज कर रहे हैं, एक pictorial language यहाँ जो यूज करी गई है, very effectively to communicate stories, जो pictorial story language है, इससे बहुत सारी communicate होती है, stories, इसमें folded hand in the narrative, folded hand जो है, hand in the narrative, as well as जो single figure है, और जो यक्षनी की वो भी shown flat clinging to the chest, इस तरीके से, दूसरा जो curve panels है, जो repeat करते हैं, बुद्धा की, बुद्धिस्ट जो narrative, जो dream है, माया, जो माया, जो है, उन्होंने जो dream देखी थी, जो celestial celebrating थी, जो इसमें celestial celebrating दिखाए गए हैं, बुद्धा की, जो alignment है, जिसमें enlightenment वो पा रहा है, जो worship है बुद्धा की, थ्रोन की, जो worship है बुद्धा की और जो बोधी tree है, और साथ में elephant जो है, paying homage to the बुद्धा throne and also जाता की story, जो elephant है, वो paying homage कर रहे हैं, full type से, कुछ एक साथ से, प्राम type से कर रहे हैं समझे, to the बुद्धा throne and also जाता की story, फिर एक और है अमरावती, अमरावती स्थूप ये बहुत ही famous specimen है, बुद्धिस्ट आर्ट का, architecture का, of ancient India में और ये located अमरावती आंध्य प्रदेश में, ये गोदावरी और बर्मपुत्रा वैली के उपर है, ये स्थूपा जो ये built किया गया था, 3rd century BC में, जो व्योज था, इंपोर्टेन मोनेस्टिक सेंटर है, तिल 14th century AD तक और ये discover किया गया था, कॉलिन मेकेंजी के तोरा 1797 में, तो कॉलिन मेकेंजी ने इसे बहुत पहले हो जा था, 1797 में, और ये जो गया गतने हैं, जो हमारा बर्हूत का है, ये अलेक्जंडर करिंगम ने हो जा था, और ये जो था, 1873 में, तो ये लगभख, ये और वो उसमें difference काफी ज़्यादा रहा, इसके बाद हम देखेंगे, जो इस तुपा है, ये कहते हैं, अमरावती का, ये earlier simple structure था, जहां पर ये with limestone cross bar से बनाया गया था, और ये simple curving करी थी, ये renoted by सत्वाहना ruler जो थे उन्होंने करवा ये highly marked था, ये highly marked था, architecture monuments, इस तुपा जो made थे brick, ये brick with circular vedika थी, ये brick से हीटो से बनाया गया था, जिसमें circular vedika थी, और depict करती थी Lord Buddha in a human form, Lord Buddha को human form में depict किया जा गया था, और सब, सब during an elephant और इसमें एक elephant भी था, जो adron with 95 feet high platform पे बनाया गया था, प्रोट्यूट हो रहा था, इ direction, चार कार्डियर डिरेक्शन में, अब उसका बेरहत, बरहुत जो है MP में था, अमरवती आंदर प्रदेश में था, सांची का इस तुपा MP में था, अब एक है, बेरत, बेरत इस तुपा ये रजिस्तान में है, ये मॉरेन सर्फुलर स्थुपा श्राइन है, ये शोका के द पिलर्स थे, ऑफ वोड्स के, जो प्रसीड करते थे, मॉनेस्टिक जो रिमेंस थी, वे डबल रो अफ सेल्स, जो अरेंज थी, अराउंड एन ओपन स्क्वार कोट्यार, बरहत, बरहत, जो है, बरहत, और इसे, इंशेंट विराट नगर, विराट नगर, या फिर कैपिटल मतस देश, मतस देश, मतस यदेश, यह सैड टू फाउंडेट बाई, किंग विराट जो किंग विराट थे, और जो जिनकी किंडम जो थी, पांच पांडवा, जो पांच पांडवा ने अपना स्पेंट किया था, थाटीन एयर ओफ एक्जाईल इन डिस गर्ज, जब उनको क देश निकाला जब दिया गया था, जब जूए में हार गये थे, तेरा साल का तो यहीं पर विराट नगर में रुके थे, विराट नगर में रुके थे, पांडवा पांचो पांडवा, और यह जो प्लेस है, वेल लोन है, फॉर आल्सो, फॉर टू अशोकन इंस्क्रिप्श मिलते हैं, और इंपॉर्टेंट इंशिन बुद्धिस्ट रिलेक्स, यहाँ पर दो अशोक के इंस्क्रिप्शन भी मिलते हैं, और इंपॉर्टेंट इंशिन बुद्धिस्ट रिलेक्स भी फांड होती है, फिर एक और है, इस्तुपा जिसका नाम देवनी मोरी इस्तुपा गुजरात में located on the frills on the river मेसोवा नियर शामलाजी और ये जो मोमत है site है जो बोस्ट है सेवरल विहाराज पायाते हैं इस तुपा पायाते हैं small caves हैं और चैते भी हैं जया पेठा बती पूरूलू नागरजुन कॉंडा गुली आंधर प्रदेश में है इसमें अमरवती school of art अगर कहें तो बुद्धिस जो रिलाइस है having a feature जो belonging to अमरवती school of art जो क्या करते हैं अनार्थेंड by group of ideologists on the bank of river गुंडला कामा गुंडला कामा जो आंधर प्रदेश है ये वहाँ पर पायाती है हमरवती school और ये अनार्थेंड था ये जो अर्थेंड अनार्थेंड कवर नहीं था मिट्टी से उपर था अनार्थेंड जो बुद्धिस्ट रिलाए है ये लोकल लाइम स्टोन पिलर थे यहां पर लाइम स्टोन के पिलर थे जो कर्व किये गए थे विद हाफ लोतस जो तहे ये कर्व किया गया है जिसमें हाफ जो देखा है लोतस अम डाइलियन्स एड ये अर्ड़ोप पोशन था और ओन और फॉर साइड सच ऐसी जो फीचर हैus आर्ट हैं ये फ्लोरिश हुआ इन्दा रीजन ऑफ आंधर पदेश बिट्वीन जो लोवर वैली थी कृष्णा और गुदावरी की जो में पैटरन थे इस आर्ट को लेके वो साथवानास थे जो कैरी आउट करें बाद में और पैटरनाइस किया गया उनके सकसर जो एक इसको फ्लोरिश किया गया एक सो पचास बीजी से सी उनके सी तक और इंपरिट करेक्टरिस्टिक जो थी अमरावति स्कूल की जो नरेटिव आर्ट थी इसमें जो नरेटिव आर्ट थी और मेंदलीयन जो थे ये कर्व किए गया थ है इस तरीके से क्यों डिपिक्ट करें ज in a natural way natural way में for example one one Mendelian जो डिपेट करता था होली स्टोरी जो थी टेमिंग of elephant by Buddha कैसे जो टेम किया जा रहा था पालतु बनाया गया था elephant को by Buddha और ये prominence there is prominence of human figure बहुत सरा human figures हैं rather than picture drawn from nature अब difference between अगर गंधारा और मतुरा और जो अमरती school of art है इसमें गंधारा इसमें गंधारा मतुरा और अमरती गंधारा में influence मिलता है of Hellenistic और Greek Greek art feature गंधारा ये हमारा Pakistan side होता है और मतुरा जो है ये हमारा यूपी में जो उसमें transaction center था south के लिए west के लिए east के लिए जाने का तो ये indigenous in nature character है अमरती जो इंडिजिनेस इंडिजिनेस इन करेक्टर है अगर इमेटीरियल जो यूज़ यूज़ गंधारा में gray sandstone यूज़ हुए हैं और मतुरा में red sandstone बने हैं अमरती में white marble से बना हैं लाइम स्टोन से बना हुआ है और और religious की बात करें तो जो कहते गंधारा है मेलनी जो बुद्धिस्ट है मतुरा में बुद्धिस्ट के साथ हिंदू और जैन भी देखने को मिले हैं लेकिन जो अमरती है वो मेलनी बुद्धिस साइट है patterns जो है कुशान कुशान जो थे गंधारा गंधारा में कुशान रूल करते थे और मतुरा में कुशान और सतवाहना जो थे मेली वो अमरती करते थे depiction of image की बात के जो spiritual image मिली है बुद्धा की इसमें wavy hairs है और breed जो है और mustache भी देखने को मिली है ये गंधारा आर्ट में जहां पे wavy hairs देखने को मिले हैं breed और mustache भी देखी है लेकिन जो मतुरा स्कूल है इसमें बुद्धा जो है without breed और mustache इनके दाढ़ी और मुच नहीं है लेक depiction जो है वो जातक स्टोरी से मिला हुआ अब इस टू को स्क्लप्चर इस टू को इस टू को स्क्लप्चर क्या है जो आर्कलोजिस्ट है उन्होंने अर्थ खुदाई की है लाइफ साइज इसकूटो स्क्लप्चर एक इस एक life-size जो है इसकूटो स्क्लप्चर वन ओफ दा बोधिसत्त जिसे एक बोधिसत्त माना जाता है फ्रम दा बुद्धिस साइट पनी गिरी पनी पानी पानी गिरी तिलांगना से तिलांगना से हैं डेटिंग बैक लगभग फर्स्ट सेंचुरी एडी से और जो अनार्थेंट किया गया है ड्यूरिंग एक्सवेशन दोहजार एक में इस क्लप्चर जो इसकी वेल्थ है फ्रम साइट अगर शो करता है कि जो ग्रेजुल टांजिक्शन थी बिट्वीन जो सत्वाना पीर महास्टूप यहां पर चैते ग्रिहास थे जो वोटिव इस्टूपास और पिलर्ड थे कॉंग्रीगेशन के दारा हॉल्स और बिलॉंगिंग टुदा सत्वाना पीरेड फॉर्म फर्स्ट सेंचुरी वी सिंग है बीन फांड़ेट है यह जो साइट थी वन आफ बिगेस जो सो बिहाराज जिसमें बुद्धिस जो थे मौंक वो बिलीव टू हैव एसाइड़ ओवर लुट ऑन दा हिलॉक इस तरीके से यहां पर यह देखा गया इस्टू को आर्ट जो है यह इस्टू को इस्टू को जो है यूस की जाती है इस डेकोरेटिव कोटिंग फॉर वाल्स और सीलिंग जो वाल्स और सीलिंग होती है छते और दिवालों पर यह कोटिंग होती है डेकोरेटिव कोटिंग होती जिसे इस्टू को कहा जाता है इस क्लप्चर और जो आर्टिस्टिक मठीरियल होते है आर्टिटेक्चर में टेडिशनल जो इस्टू को है यह मेड होती है लाइन से, सैंड से और वाटर से वेराइस जो modern स्टूगो है ये पोटियार्ट से सीमेंट, सीमेंट, सैंड और वाटर से बना हुआ आता है जो plastering material होता है applied wet पहले गीला किया जाता है which hardened to a very dense solid और फिर उसके बाद उसको harden किया जाता है जो engine sculpture है इस टूको का ये as a material for sculpture जो होता है is an architectural content ये architecture content की तरह होता है इस टूको जो art है वो बहुत पुरानी है ये गंधारा region जो है पेशावर में और जो northern Pakistan में वहाँ पे देखने को मिली है और ये used होती थी मेलनी जो monastic complex होते थे जो monastry होती थी complex उसमें देखने को मिली है जहाँ पे monastries इस टेको जो है use की गी थी extensively तो नालंदा और विकरम शिला में और जो गंधारा region था वहाँ पे भी ये देखने को मिली है अब जो ये द्रवीडा द्रवीड आर्टिटेक्चर जो है जिसमें handed of scooter इस टू को figures जो है use की जाती थी decorate करने के लिए विमान विमान जो होता था सबसे उपर जो विमान होता था जो शिखर टाइब से उसमें यूज करें मिनी खुजरा हो अर्गलाजर सर्विय आफ इंडिया जो है उसने restore किया है जो है यहाँ पर सबसे उपर जो है कैलाज है symbolic water pot की طریقے سے उसके नीचे जो है अमलक है अमलक pure essence कहा जाता है उसके side में जो है शिक्र इसे चैन सब्ढूड कहा जा रहा है उसके ठीक नीचे गर्व ग्रे है और उसके गर्व ग्रे है और इसके नीचे अंत्राल है उसके आगे आंगे तो महा मंडप मिलेगा उसके और आगे आएंगे तो मंडप मिलेगा उसके और आगे तो अर्ध मंडप मिलेगा तो महा मंडप मंडप और अर्ध मंडप और उसके बाहर आएंगे तो intense steps मिलेगे पीछे देखें तो ये platform पे जिस में है जिस platform पे है उसको जगती कहते है यह platform होता है जगती और उस platform पे जो walls होते हैं जंगा जंगा गहा जाता है उसके उपर बालकनोईट windows है और अगर अगर गर्व ग्रह के ठीक नीचे देखें तो प्रदिक्षिना पत है जो चाओ तब घूमने के लिए होता है अब जो group of temple है यह built हुए थे between 9th से 12th century के बीच में अब टू लगभग 24 different temples यहाँ पाए गया है यह जो name है main जो temple है is dedicated to Lord Shiva को dedicated है इसे मारकंडेश्वर और मारकंडेश्वर या मारकंडेश्वर या मारकंड देव मारकंड देव टेंपल दिया गया है यह मारकंड विलज जो है वहीं पर पाया गया है on the river of Wayne Ganga वेन गंगा नदी जो है उसी के बगल में मारकंड विलेश्वर विलेश्वर विलेश्व वहीं पाया गया है यह famous यह famous है क्योंकि इसमें mini खुजराहो कहा जा रहा है खुजराहो ऑफ विधरबा इसको खुजराहो विधरबा कहा जा रहा है क इसमें शैव वैषणवा और शक्ति फेत् पाया जा रहा है अब आगे चलते है और यह टेम्पल जो है बिलॉंग टू नगरा इस्टाईल यह टेम्पल जो है नगरा इस्टाईल आफ़ नॉर्थ इंडिया नॉर्थ इंडिया में जैसे होता था इसलिए कि तुर्फी टैंपल एक है एक क्रेटिने गरह स्टाइल और साथ में साउथ में मुच में वेशरा अस्टाइल आता है तो होुसेला वाले जो है वेसलर स्टाइल में यह बिलीव किया जाता था जो लाइटनिंग स्ट्राइक होती थी अब 200 साल पहले लेट टू दा पार्शल कुलैप्स हो गया और शिकरा शिकर जो इसका था वो पार्शल कुलैप्स हो गया देन जो गॉन रूलर थे गॉन रूलर लगबग 120 साल ए यर्स एगो ट्राई वो रिस्टोर करा है इस टेंपल को ब्रिहदेशो टेंपल ब्रिहदेशो टेंपल इसे कुम्भा कुम्भा भिशेकम कुम्भा भिशेकम सरेमेनी जो है वहाँ पे होई ब्रिहदेशो टेंपल after 23 years, 3 साल बाद ब्रिह देश और टेंपेल या फिर यहाँ पर एक सरिमनी जो होई जिसका नाम है कुम्भा कुम्भा भीशेखम कुम्भा भीशेखम ये पार्ट है जो कंसिक्रेशन सरिमनी होती हिंदू टेंपेल में और कुम्भा means head और कुम्भा का मतलब head है और ये denote करता है जो शिखर है और जो crown है और टेंपेल जो गोपुरम जिसे हम कहते हैं जो शिखर होता है इसका head और फिर crown उसे कुम्भ कहते हैं और अभी शेखम मतलब जो ritual bathing होती है तो यहीं बगल में tank है वहीं पर ritual बाते हैं को तो इसलिए कुम्भ अभी शेखम कहा जा रहा है ब्रहे देशोर टेंपेल जो है dedicated है मेंदर है dedicated है Lord Shiva को तंजावर तंजावर में तमिलनाडो में South Bank of जो कावेरी है यह जाना जाता है पो पैरियो पैरिया कोविल पैरिया कोविल राजा राजेश्वर टेंपेल या फिर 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 राजेश्वर वन के दोरह बनाया गया था 1003 से 1010 ते बीच में साथ सालों में यह largest temple है इंडिया में और एक्जाम्पल है दिरबना इस आर्टिटेक्चर का यह पार्ट आफ यूनेस्को वर्ड हरिटेस साइड भी है इसको ग्रेट लिविंग चोला temple कहा जाता है इसको great living चोला temple कहाता है और विद अधर टू बिंग जो इसके साथ दो और जो है temple एट गंगाई कोंडा चोला पुरम टेंपल एट गंगाई कोंडा चोला पुरम और एरावतेशुरह temple at dhara suram dhara suram तो location अगर चोला temple की देखें उन्हें इसको side में तो यहां पर आपको तीन जगे मिल जाएंगी एक तंजाओर में जहां तंजाओर जो है वहां बुर्देशुरा temple मिल जाएगा आपको और गंगाई कोंडा चोलापुरम में आपको गंगाई कोंडा चोलापुरम और अर्थ वे वे तेशुरा क्या करते हैं जो एरा वत तेशुरा temple जो है धरा suram में मिल जाएगा तो एक ही जिगे पे हैं कावेरी के उपर नीचे ही यह सारे temples बने हुए हैं आगे चलते हैं दिवडा style में क्या होता है सबसे आगे होता है गोपुरम जो main gate होता है इसको गोपुरम कहते हैं आगे आने पे मंडप मिले महा मंडप मिले मना मंडप मिलेगा मंडपा यहाँ पे महा और मिनी मंडप नहीं मंडप मिलेगा आगे जाएंगे तो सिक खर दिख फAP नीचे जो है गर भ्यरह कोगा और यह विमान इस पूरह टेकचर को जो होता है विमान कहा जाता है जो चोला है औल एस टाइल आठेकचर है ते महुंत में रीच अपनी पृफ्रक्षिन पर अंडर्चो यौडरा के दोरान पंपनी पर्फेक्शन पर पहुता, चोला जो थे follow करते थे, follow करा गये вас उन्होंने पलवा style of architecture चोला के पहले पलवा थे, इसलिए चोला जो थे, उन्होंने पलवा style of architecture को follow करा था, यहां पर सेक्टम, जो था, चोला temple का बूथ जो circular और square था, इन सैज, जो सेक्टम थहा ऑफ दे चोला टेम्पल और बोथ ज जो सर्वुलर और Σ्क्वार फेमस जो टेम्पल इंद क्या गया है जो फेमस इंद क्यूड टेम्पल है उसमें शिवा अध शिवा शिवा शु टेम्पल एड गंगाई कोंड चोला-पूरं शुव केम्पेल जो था एड गंगाई कोंड चूला पुरम बीड़ बयर विछ और भाज पीड़ राजेष्विह वन और जू नार्थत मलाई और कॉंडुम बलूर बलूर आand पुद्डू कोटाई तो नार्थ मलाई और कोडुम बल इन पुद्डू कोटाई डिस्टिक में जो स्री निवासन ना लूर इन त्रिचुडा पल्ली डिस्टिक में मिला है और ये डोम-shaped शिकरा और कलसा है जो तौप है गोपुरम का और चूला temple जो है ये नोट किया गया जो sculpture है, ornamental work कि देखने को मिला है, बहुँ साइट temple जिसमें pillar mundpums, जो बहु साइट temple हैं उसमें pillar mundpums हैं, जिसे अर्थ मंडब, महा मंडब और नंदी मंडब कहा जाँ हैं, जिसे अर्थ मंडब, महा मंडब और नंदी मंडब, sculpture और जो य ये जो उनकी वाल से उन पर स्क्लप्चर करा गया है और इंस्क्रप्चन भी मिलते हैं stone and metal sculpture stone and metal sculpture जो है found in a plenty in the chola temple जो scene है ये from Ramayana और महाभारस से पुरान से scene लियेगे है जो लाइब of 63, nine hours, nine miles जो sculpture है, narrative panel बनाएगे है, wall of the temple अब जो nightrage sculpture है, ये famous है 14 period का 12th century का और शिवा जो है associated with the जो शिवा है associated with the end of the cosmic जो वर्ड था शिवा जो है associated with the end of the cosmic वर्ड विद विच जो dancing position है नटराज की associated है शिवा शिव जो है balance कर रहे है himself on his right leg वो अपने right leg पे right leg पे balance कर रहे है और suppress कर रहे है अपस्मरा जो यह suppress कर रहे है अपस्मरा को और जो जो diamond है of ignorance and forgetfulness जो right leg है उससे एक अपस्मरा को वो diamond जो राच्छा से उसको मार रहे है और suppress कर रहे है of ignorance of forgetfulness और यह foot of the same link at the same time उसी समय वो raise his second leg जो है in भूजन गत्रसिता दूसरा जो लेग है वो भूजन गत्रसिता जो इस है वो represent कर रहा है जो त्री भू वह त्री भू वह त्री भू त्री भू त्री भू जो किक कर रहा है अवे दावेल जो है माया का और illusion का from the devotees mind माइन के अंदर mind के अंदर जो illusion भड़ा है माया का परदा है उसको हटा रहे हैं और यह जो फोर आम से चार हांथ हैं या ओडिस्टेज्ट हैं जिसमें में जो right hand है राइट जो हैंड है वो अभय हस्त में है और जो gesture gesture guesting कर रहा है और जो अपर अपर right hold है जो अपर right hold है धमरू जो musical instrument है जिससे keep on beat ताल और जो अपर left hand carry flames उसमें आग flame है ज्वाला और हैं जो left hand है held in धोला हस्त धोला हस्त जो connect कर रहा है विद्धा अब है हस्त और आफ राइट राइट इस तरीके से यह जो नट्राज का है इनके जो hair locks hair looks fly on both side जो touching the circular जो जो ज्वाला माला है और जो garland है और flames जो surround कर रहा entire dancing figuration अब जो चोला आल्ट है इसमें dance जो है भारत नाट्यम और कथकली BK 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 भारत भारत नाट्यम और कथकली जो दो type of dances है perform during जो चोला period में Lord Shiva जो है रिप्रेजेंट की रिप्रेजेंट करें जा रहे हैं as the exponent of Karana dance Lord Shiva को Karana dance का रिप्रेजेंट किया जा रहा है और नट राज नट राज नट राज नट राज टेंपल जो है चिदंपरम और शारंग पानी टेंपिल जो नट राज टेंपिल है चिदंपरम और शारंग पानी टेंपिल है कुमभा कोनम कुमभा कोनम एंड जो डांसिंग पोज है Lord नट राज के जो ड्रामा है जो ड्रामा है राज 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 परिया पुरहनम जो है यह ब्यूटिफॉल डिपिक्ट किया जाती है जहां पर कैलाश कैलाश नाथर टेंपिल जो है कांची पुरम का विश्नु टेंपिल जो है मलाई या दी पट्टी जिसमें कंटेंड फाइन जो स्पेसिमेंस है चोला पेंटिंग के अधर जिसमें वर्ड वर्ड मॉनिटेज मॉनूमेंट्स फंड जो होता है यह मॉनीटर करता है रियर स्टेशन और ग्रॉप सुरंगा बावरी पावरी न जो हैंटिक्नल पार्ट है एंशन करेंट सि्स्टेम मेंट जहां पर सप्लाई किया जाता है वौटर थ्रू सब तरह आयन कि दधार दूरीग साही यह जो था करिंट कर नाटका में करेंच जो है last см pupils चलीज जो होता है Middle East गाएस्ट ती च्रीजन जो थै और अंडिया में करेंच सिर्ट मोची जो होता है मिडेल एस्ट रिजिएन जो था और in the region in the western Dicken region जो था सौथ इंडिया का 1489 से 1489 से 1686 तक 1489 से 1489 से और 1686 तक बेलम केव बेलम केव जो है इनको बेलम केव जो है इसो बेलम केव बेलम केव और बेलम गहालू गहालू आंद्रप्देश में कहते हैं जो सिकेंड लार्जेस्ट केव है इन दे इंडियन सबकॉंटियन ओनली आफ्टर करीम लियाथ फरा केव इन मेगालिया एक मेगालिया में भी केव है जिसका नाम क्या है करीम केरम करीम लियट परा केव जहान महल यह टो इस्टोरी शिप पैलेस है बिट्विन टू रिजर्वार बिट बाय सुल्तान गैस सुद इस प्लेजर एंड री क्रेशनल रिसॉर्ट यह लोकेटेट है इन मांडू इन मध्यपदेश बीबी का मकबरा बीबी का मकबरा यह मजूलियम है जहां बिलीव कि बिलीव किया जाता था यह कॉंस्टेंट किया गया प्रिंस आजम सा जो सन थे और नजीब के इन दा मैमोरी आफ इस मदर दिर्लास बानू बेगम दिर्लास बानू बेगम इसे रूबिया उल दुरानी कहा जाता था 1651 से 1661 तक बनाया गया था और अंगाबाद में महराष्ट में इसे ताज आफ दिकन कहा जाता है बिकाज इस स्ट्राइकिंग रिजंबलेंस बिल्कुल ताज महल की तरक्य से ही है उसके बाद सिर्सा थेर मोल्ड तिर्सा जो है ये डिस्टिक हर्याना में है हाउसेज मांड जो बिलीव किया जाता है अन रिवेल सम क्ल्यू जो मिलते हैं इंशेंट सिटी जो था सरी सरी सिखा सरी सिखा सिर्सा बिलीव किया जाता था वन आफ दा जो ओल्डेस टाउन था लोकेटेड इन हर्याना ओफ इंशेंट रूट लीडिंग टू तक शिला तक जाने आला एंशेंट रूट था नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक है जिसमें पेंटिंग और अदर आर्ट फॉर्म्स पढ़ेंगी पहला है पट्टा चित्र पट्चित्र बहुत सारी जो पीस होते हैं पट्ट चित्र आर्ट ये डामेज हो गई है डू टू नेक्ल और फिर्स पिक्टोरियल जो conception था जो technique of painting line formation और जो color scheme थी यह जो painting है traditionally drawn हुई थी by महापत्रास से जो original artistic cast थी in Odisha बिकॉस जो important art है from the ornamentation of Lord Jagannath in the innermost sector में जो feature है इसकी जो artistic dozes थी dozes not use a pencil pencil नहीं उसकिया था नहीं और charcoal for preliminary drawing preliminary पहले पहले से drawing करने के लिए नहीं pencil यूज़ कही थी नहीं charcoal यूज़ किया था पटचित्र जो है एक traditional है जो complete borders होते हैं of painting first जब जब पहले border बना लिए जाता है उसका painting जो होती complete की जाती है it held यह जब complete कियाती है तो over the charcoal fire और lacquer जो apply कियाता है to the surface इससे क्या होता painting जो होती water resistant हो जाती और durable हो जाती है पानी से resistant और durable हो जाती है beside giving it a shining finish यह discipline deploying art जो थी from the painters जो mainly rigidity in their use of the color और जो patterns थे restricting करता था जो color to a single tone जो theme थी जो temple की theme थी depiction जो था temple का lord जगनाथ थे और जो इनके बदर बाल बल बलराम और sister जो सुबधरा क्रिशन की लीला और जो in creations है Lord Vishnu के myth mythological और जो fog stories थी पंच्चतंत से पुरान से रामायर से महाभारत से और गीत गोविन से लिए कहते हैं जो craft है craft material और जो colors थे material जो use के जाते थे painting में vegetable और अर्थ और या फिर mineral sources थे गम जो होता था गम होता था कई था कई था ट्री जो होता था वो chiefs integrant था गम का जो use होता था base for making different pigments white जो prepare किया था था वो corn shell से red जो होता था हिंगुला एक mineral है yellow जो था वो हारी थाला इस्टोन से blue जो है राम राज से जो variety of indigo और black जो है वो obtain होता था lamp lamp black और coconut shells से यह जो जो यह जो पैसेज था यह इस समय जो पच्चित्र आर्ट थी यह gone through commendable transaction have been painted on tushir silk या फिर palm palm leaves पे और यह create करता था एक wall hanging and show pieces related information रगूर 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 जो पूरी में उडिसा में है यह identify किया गया है कि जो heritage village है यहां पर भी traditional work ranging from पच्चित्र से to paper mask और जो wooden curving है to those that are made here other important जो other important जो scroll painting है जिसमें कालम कारी painting कालम कारी कालम कारी painting जो है अंध्र प्रदेश में है काली घाट पट्स काली घाट काली घाट पट्स यह पेंगॉल में है पड़ पेंटिंग जो रजिस्थान में है अब कालम कारी कालम कारी जो है अंत्र प्रदेश में हैं काली घाट पधा बेंगॉल में हिए उपर पढ़ पढ़ जो है रजिस्थान में चेरियाल जो है तेलांगना में पिटवई रजिस्थान में अब बागरू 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 जो है रॉक पेंटिंग बागरू ब्लॉक पेंटिंग मिनिस्टर यूनियन टेक्स्टाइल मिनिस्टर ने इनागरेट किया है कि जो तिंटा वाला तिंटा वाला museum है बागरू जो शो करता है शो केस करता है चिपपा कम्यूटी को hand block painting के लिए यह hand block block painting बागरू block painting क्या है यह traditional technique है printing की जिसमें natural जो color होते हैं वो done by चिपपा कम्यूटी चिपपा कम्यूटी जो बागरू village है और राजिस्थान इसलिए इसको बागरू block कहा जाता है ट्रेडिशनी जो मोटिप्स थे मोटिप्स printed थी बागरू जो large with bold line के दरह जो मोटिप्स जो थे include किया गया था जिसमें wild flowers, birds, leaves और जो painted जो geometrical pattern जो थे main color जो use किया गया है बागरू में वो red and black है other important अगर हम traditional block painting देखें टेकनीक्स इंडिया इसमें गुज्राद में अज राक प्रिंट हैं राजस्थान में संगहा शंग संगहा नेरी अज राक बाबू और मद्रप्देश में बाग प्रिंट और जो बेरूगर प्रिंट हैं अंद्रप्देश में कालमकारी जो कलकत्ता में कलमकारी और सेरंपुर जो वेस्ट रथ वाज भीज नायक गजलाद अंफ़ थी तो वहां पर कुछ ट्राइब थी जैसे रथोज भीज और नायAK बाठत वाज भीज और नायक जो ऐसे की वेडिंग, फेस्टिबल्स और सेलिबरेशन सुलावेशी आर्ट यह केव पेंटिंग है और सुलावेशी आइलाइन जो इंडोनेशिया में है वहां पर देखा गया है में कास्ट न्यू लाइट ओफ बिगिनिंग अफ दा मॉडर्न रिलिजियस कल्चर यह जो केव प इंडर लाइम स्टोन लाइम स्टोन में मिली है 2017 में और डेटेड लगभग 44,000 यह साल पहले है यूजिंग उरेनियम स्रीज एनलिसिस यहां से उरेनियम स्रीज एनलिसिस से पता चला है ग्रैणस अंर संब्सक्राइब इसमें आसामी बोना एक ग्रुप है पोना डिस्टिंग जो परफॉर्म करता है अभू अभु धाभी इंग्लिजिस लैम्वेज in लेज्ज लैम्वेजिज में स्वाणत्री ट्रैडिशनेल लैम्वेज और ब्रेजवाली जो एह साम का लैंवर्ज थी वो बरजी वली था अब बोना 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 क्या है मेथा डॉलोजी बेजड ट्रडिशनल परफॉर्मेंस है क्रेट किया गया था शंकर देव के दरा यह जो प्ले है बोना का जिसमें पॉपरली नोन एज अंखिया नट अंकिया नट और जो स्टेंडिंग होता हैं 40-50 लोग और यह में डालॉक्स होते हैं सॉंग होते हैं डांस होते हैं बाइप परफॉर्मर्स इन कॉस्ट्यूम पहनते हैं और अपने अपको सजाते भी है अब बोना जो और ना और कैस्टर अटायर है यह स्टार्क वाइट और जो एक्टर्स होते हैं वियर करते हैं कॉस्ट्यूम पहनते हैं रिप्रेसेंट करते हैं वेरियस जो किंग वो जो लोग होते हैं अपने आपको किंग कॱिन और डामन की तरहीं से लेanne की तरहीजाते हैं यह जो जो पर फॉर्फार्मर्स हैं पास करते हैं तो यह आर्च वी ऑफ्डा माला है फैक लाइट इन बयान ग्यान, बयान के दरारा मुझकल पर्फॉर्म किया देडिशनल जो इंस्टमेंkt होते हैं खोल, खोल, ताल, दोबा, खोल, ताल, लबा, नगर, नगरा और जितने भी इंस्टमेंट होते हैं यि क्रेट कहा गाय थे शंकर दिव के दरार, जिस जो ज— WITH यह kreate की गई थी शंकर दिओ यह create की थी यह create हुई थी संस्क्रिट से इसलिए यह create हुई थी because because the Sanskrit जो थी वह original language थी यूज्ट होती थी Hindu religious text में was difficult for common people क्योंकि common लोग Sanskrit नहीं पर सकते इसलिए शंकर दियो ने यह ब्रजवली ब्रजवली language मनाई चंकर देओ जो चाहते थे एक language जो जो ड्रामा में इस तरीके से जिससे की different लोग जो है connect हो सके हैं अब with his आसामी आसामी's mask के दोरा और who did not expect divine character of his play to speak in the common man's language इस तरीके से वो common language man's की भाशा बोल देओ शंकर देओ स्रीमन्त स्रीमन्त शंकर देओ जो थे 1449 से 1449 से 1568 तक रहे जो great आसामी सेंट थे scholar भी रहे poet भी रहे pray write special performer और जो founder थे वैशनो निजम इन वैशनो निजम वैशनो निजम इन आसाम वो inspired थे इन्होंने inspire किया भक्ती movement आसाम में और unite यूनाइट किया people through his new वैशनो जो movement था एका सरन नाम धर्म एका सरन नाम धर्म से और जो शंकर देओ English आसामी लैंवेज और जो लिट्रेचर थो इस poetry के दोरा ड्रामा के दोरा जिसे अनिका नट और जो सौंग भोर भोर गीत और जो बहटिमा कहा जाते थे वो फादर थे असमी इस classical dance के शास्त्री जो dance है उसके फादर भी माने जाते है other performance जो है गटका गटका एक ancient martial art है पंजाम में गटका जो है जिसमें wooden stick होती है खुट का जो used की जाती है training में ये believe किया जाता है कि originate होई थी जब सिक्स गुरू जो हर गोविंद adopt करे थे क्रिपान जब क्रिपान उन्होंने धारन किया था for self defense during मुगल एरा तो गुरू गोविंद सिंग के समय ये से चला रहा है कलारी पट्टू कलारी पट्टू ये oldest martial art है form जो originate हुआ था के रिला में और ये 3rd century BC में कलारी पट्टू टेक्नीक जो है include करता है combination of steps and posture step of postures में फिर है यक्ष यक यक शंगना यक शंगना यक शंगना ये traditional theater है form of करनाट का जो based है methodological stories और जो पुरांस में most popular जो episode है महाभारत और रमायन का इसमें combined dance और जो music dialogue costume makeup और जो stage technique है विदे unique style and form यक्ष मीस देव डेमी गॉड डेमी गॉड जो और जो घाना मतलब song तो डेमी गॉड के लिए song ये belief किया जाता है और जनीट हुआ था भक्ती movement in between 11th and 15th century खान खान राम लीला रिसेंटली जो कल्चर है उत्ते पुदेश का उसने और नाइस किया जो country का first training और जो performance program था खान राम लीला in collaboration with the Thailand government के साथ खान मस्केट डांस जो है और ड्रामा थाइलेंड का है जो परफॉर्म करता है आर्ट जिसमें involved होते हैं ग्लेस फुल जो dance movement और जो instrumental और जो vocal renditions होती है glittering, glittering costume होता है जिस depict करता है जो glory है राम का और has no dialogue कोई dialogue नहीं होता है background जो wise का narrate करता है जो whole story of Ramayan, Ramayan की whole story को narrate करता है khan khan Ramlila of Thailand जो है is included in the list of UNESCO intangible, intangible cultural heritage UNESCO की intangible cultural heritage में रखा गया है mala kambha, mala kambha ये traditional Indian sport है gymnastic performance feet जो पोस कर इन concert with the vertical wooden pole और जो ropes है word also referred to the pole used in the sport जो origin हुई थी mala kambha can be traced to the 12th century 12th century में इसका हुआ था where it is mentioned in Manas Olhas Manas Olhas ये classic है by Chalukya के दोरा in 1135 1135 AD में ये it was revived under ये revive रवाय था after seven and centuries आफ्डर ये रिवाय था आफ्टर सेवन इस्पैश्वा के बाजिरोः टू, ये जो पास किया एक resolution जो डिमांड कर रहा है declaration of Marathi Marathi को classical language कि जो महा समयलन है यह annual conference है Marathi writers का जो start हुआ था 1878 से यह head जो head जो किया जता है Marathi intellectuals जिसमें justice महादियो गोविंद रानाडे महराजा साया जी राओ गड़ी एकवाल थी ऑफ बरोद्रा और पहलाद केशव आचारे अटारे यह जो currently six language जो enjoy करते हैं classical status जिसमें तमिल 2004 में संस्कित 2005 में कर्नर 2008 में तेंगलू 2008 में मल्यारम 2013 में उडिया जो है 2014 में mystery of culture जो guideline for declaring declaring कि किसी भी language को as a culture high antiquity जो है of early text or record history जो है over 1500 से 2000 साल पहले का है और जो body है ancient literature जो जो body है ancient literature text वो भी consider जिसका variable heritage by generation of speaker जो literature है tradition जो literature tradition है वो भी original और not borrow नहीं होना चाहिए from another speech of committee original जो language है और जो literature है being distinct होनी चाहिए modern से और ये जो है और ये जो है अलसो भी discontinuity between the classical language और एट लेटर फार्मस फार्मस और और एट्स offshoot benefit जो है benefit acquired जो benefit accurate to the classical language आर जैसे तू मेजर जो तू मेजर अन्वर इंटरनेशनल जो एवार्ट है are a scholar of eminence in the classical Indian language are given just a center of excellent to center of excellence for studies in classical language is set up your center of excellence to center of excellence her for studies in classical language is set up audio University grant Commission a UGC university university-ugrant Commission iwalk to award जो research project for promoting these language and create a certain number of जो professional chairs है for the classical language in the central universities उर्दू उर्दू जो है जो recent पंजाब उनिवर्सिटी है उसने प्रपोस किया है कि उ मर्ज करेगा जो department of हंदू जो department of उर्दू language है with the school of foreign language है जो lead to the criticism देखने को मिला that उर्दू is an Indian language about उर्दू जो है एक official language है 8th schedule के अंदर under constitution of India और ये 15 Indian languages जो written on the Indian currency उसमेप से भी एक है और ये official language है जो state में जैसे कश्मीर, तेलांगना, यूपी, बिहार और न्यू दिल्ली और वेस्ट बंगॉल ये उर्दू closely related to Hindi की से हैं और ये very similar है phonology और grammar में ये जिस तरह जो भाशा बोलने का तरीका होता है grammar ये बिल्कुल related to Hindi है और expert मानते हैं कि उर्दू language जो थी originate हुई थी और evolve हुई थी इंडिया में from 6th से 13th century AD में और जितने भी historical reference indicate करते हैं कि origin जो है उर्दू की ये टेक प्लेजन पंजाब इस टेट ऑफ इंडिया और इसकी जो डायलेक्ट है उसमें दे लवी और रिक्खा रिक्खा रिक्ख रिक्खता despite Persian script Persian script होने के बाद ये उर्दू जो है इंडियन लैंवेज है because several जो एक्जामपल है इंडियन लैंवेज के जो रिटेन स्क्रिप्ट है वो द्राइब फॉट्साइड कंट्री जिसे पंजाबी शेक्ख मुखी लैंवेज also drive also written from right to left after its origin in पंजाब पंजाब में इसके ओरजिन होई थी उर्दू और फ्लॉरिश हुआ दिली में अलॉंग विद पार्ट जो थे हर्याना स्टेट और कुछ स्टेट जो थी साउथ वेर इट वस्ट देवलब इन फॉर्म ऑफ दखिनी दखिनी लैंवेज इंडिजनेस लैंवेज दोया उन्टीज में युनाइटेट ने इन इंटेनेशनल येर ओफ इंडिजनेस लैंवेज कहा और पापुआ निव गवाइन जो है हाइस नंबर ओफ लिविंग इंडिजनेस लैंवेज वहां पाई आते इन दे वर्ड आट सो चालेस और इंडिय तोरताल यूण इंडिजनेस और ट्लेज्ट जो है व्र्ड लेंवेज इन इन दांगेर 228 लैंवेज ये हैं इस बीकम इक्स्टेन दोस अरपाइस्न लैंवेज वह वह क्लासिपाइड वरनेबल वाइल जो अढ़र टेन परसें जो हैं क्लासिफाइड येजेंड इंडिया में 5 लैंवेज जो हैं become extinct 5 लैंवेज जो हैं वो एक्स्टिंट हो गए हैं सिंस 1950 से वाइल 42 जो है critically endangered है critically endangered है जो central government है उसने implement किया है protection और preservation of endangered जो लैंवेज हैं इंडिया में for protection preservation and documentation of all जो mother tongue और जो languages है इंडिया में which are spoken by less than 10,000 people's जो dialect है वो अलसो cover की जाएंगी under this program ये implement किया जाएगा Mysore based जो central institute of Indian languages है जो UGC है scheme for establishment for center for endangered languages के लिए under which जो center है वो approve करेगा in respect with nine other central university के साथ जो UGC है ये invite करेगा proposal from universities for जो establishment है department of देवनागरी लिपी जो universities में with the U जिसमें preserve किया जाएगा dialect को which do not have a written script in देवनागरीं related information में most widely जो spoken language है जिसमें online database जो इतनो log you है globally English remains the most widely जो spoken language है उसके बाद follow by mandari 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 उसके बाद हिंदी जो third third है और बेंगॉली जो seventh है तो third language जो हिंदी है इंडिया में as per census 2011 हिंदी जो है most spoken language है over 528, 528 million बेंगॉली जो है 92, 97.2 million speaker, Marathi 83 और Tenglu 81, Tamil 69, Gujarati 55 और Urdu 50, 50.8 million लोग इसे बोलते है अब initiative of UNESCO, UNESCO World Heritage Site है जो भी pink city है जैपूर का उसको UNESCO World Heritage बना लिया गया है और 2017 में old Ahmedabad जो था वो पहला इंडिया का first city था जो world heritage site, heritage city बताया गया था जैपूर का inclusion किया गया है number of heritage site जो है across इंडिया में UNESCO World Heritage Site अब जो है 38 हो गई है और 30, 30 जो cultural properties के लिए है 7 जो natural properties के लिए है और एक जो है mixed है तो 30 जो cultural properties है जिसमें culture अलग अलग है और 7 जो natural properties जो एक जो mixed है इंडिया जो propose करता है nomination of जैपूर as exceptional urban example in the indigenous city planning जो एक्सेप्शनल यहां पर urban example है in indigenous city planning और जो construction in south asia जैपूर जैपूर city planning जो है यह पॉड़िफाइट सिटी है चारो तब से के लिए बंदी की गई थी और जैपूर इंडिया जो नॉर्थ वेस्टेन स्टेट जैपूर जो थी जैपूर नॉर्थ वेस्टेन स्टेट ऑव राजिस्थान जो फांड होई थी 1727 में बाई स्वाई जैसिंग टू के दो जैपूर जो है distinguished है for its explanatory development जो है टाउन प्लैनिंग का और जो अर्टिटेक्चर है और जो लेट मेरिवल पीरियड का अधर सिटी की तरीकी से जो रीजन लोकेटर इन हिली तरायन में जैपूर जो है established हुआ था on the plane और बिल्ट किया गया था grid plan grid plan के दोरा जो interpret करता है जैसे की वेदिक आर्टिटेक्चर सिटी जो अर्बन प्लैनिंग है शो करता है जो exchange है ideas from ancient Hindu ancient Hindu और जो modern मुगल है साथ साथ में western culture ये design किया गया है ये design किया गया था to be a commercial capital ये design किया गया था to be a commercial capital जो capital जो city थी वो maintain its local commercial commercial artisanal and cooperative tradition जो थी जैपूर जो boost कर रहा था जो vibrant intangible culture और जो heritage reflect करती थी जो tourism के लिए destination था iconic monuments यहां पर गोविंद देव temple गोविंद देव temple अमेर फोर्ट अमेर फोर्ट अमेर फोर्ट अमेर फोर्ट सिटी पैलेस सिटी पैलेस और जंतरमंतर और हवा महल है ये वर्ड इसमें world heritage world heritage जो committee है वो executive body होती है जो responsible होती है for implementation of the world heritage convention ये जो convention है ये international agreement होता है adopted in 1972 by member state of the UNESCO primary mission है convention का is to identify करना identify करना protect करना जो world and natural world की natural और जो cultural heritage considered to be the outstanding जो universal value है strategic objective जो है convention का वो बेस था on the on the five CS जिसे critical credit, credibility, conservation, credibility, conservation, capacity building, communication, all communities credit stability conservation, capacity building, communication, communication and communities जो convention serve करता था as a catalyst to rising जो awareness है for heritage preservation जो world heritage site है जो world heritage fund है set up kya gya under new convention provide kya gya financial assistance to two to state parties in identifying to preserving and your promoting world heritage site is for a city your city that to be designed as a world heritage ageocytum design as a world heritage and the UNESCO it has to be of outstanding Joe universal universal value thing you need to commit to protect on conserve its heritage अब जो UNESCO है यह specialized agency है यह UNESCO जो है specialized agency है UN का based in based Paris में जो declare करती है purpose to contribute जो यह contribute करती है peace के लिए security by promoting international जो collaboration है जिसमे educational scientific और cultural reforms जो है जिस तरीके से increase हो रहा है universal aspect for justice जो rule of law है और जो human right है along with जो fundamental freedom proclaim हुआ UN Charter में United State United State और इस्राइल इस्राइल उनाइटे उस उनाइटे इस्टेट और इस्राइल left कर चुका है UNESCO को on 31st December 2018 अधर जो इंडिया की world heritage site है न्यूज में इसमें शोर temple मालापुरम का यह structure temple build हुआ था 700 से 728 AD में यह गिनाइट ब्लॉक्स से बना हुआ है यह बड़ बिल्ट कराता पलवा पलवाजने नर्शम नर्सिंभ वर्मन टू जो ड्रिवनाइस style में of literature अजन्ता एन एलोरा अजन्ता एन एलोरा इन और अरंगाबाद महराज अजन्ता केव जो हैं रॉक कट मौनेंस्टी है रॉक को चटानों को काट के बना गया था यहां पर बुद्धिस्ट हिंदू और जैन्त बुद्धिस्ट हिंदू और जैन्त यह तीनों मिलते हैं और जो प्रिटिंग लगभग है छे सो से एक हजार संचरी बीसी महाबोधी टेंपल महाबोधी टेंपलेट बोध गया महाबोधी जो टेंपल है यह कॉंपलेक्स है और फोर जो हुली साइट से रिलेटेट टू दा लाइफ अफ लॉर्ड बुद्धा और जो पर्टिकली टू दा इनलाइटमेंट फर्स्ट जो सर्म फर्स्ट जो टेंपल था बिल्ड किया गया था यह अशोक के दौरा और थार्ड संचरी में और प्रिजेंट जो टेंपल डेट फॉम फिफ्ट टू सिंचरी यह जो है रिलेस्ट बुद्धिस टेंपल है बिल्ट अंटारली इन ब्रेक्स जो स्टोन चैरियट एट हैंपी यह जो चैरियट है रत यह श्राइन डेडिकेट टू गरुन जो बिल्ट इनसाइट दा विठ्थला टेंपल जो है कॉंपलेक्स युनेस्को वर्ड हरिटेज साइट जो टेंपल है यह लोकेटेट एट हैंपी जहांपे और दा बैंक ओफ रिवर तुख भध्रा, रिवर इंक उर्णाठ का जो हैंपी चैरियट हैंड isका नाम जो है अमंग अदर थ्री, फिमस स्टोन जो चैरियट है इसमें All eleg Сам may में हैं और अधर जो है महमलापुरम में जो चैरियट देखने को मिलता है बेड़ बाइक किंग कृष्ण देव राय कृष्ण देव राय ऑफ दा विजय नगर इंपायर डिरिंग जो 16th सेंचरी जब गौड फैसिनेटेट विद दर कुनारक संटेंपल चैरियट वाइल फाइटिंग बैटल इन उरीसा अब टेंटें टेंटिटिव लिस्ट आफ दे यूनेस्को वर्ड है टेस साइट यूनेस्को जो है वो इंक्लूड करा है और्खा सिटी जो हैं पी का और्खास पी जो है यह गाल्चराल हरीटेज है जो हिस्तोरिकल सेटिल्मेंट यह ड्राइफ ओप हुआ उसका नेम जो है फ्रेस ओौड ओडो ओंको उन्रोची मतला मेंग लोग ओर हिडिन यह जो वैंक है बिंटवा रीवर बिटवा रीवर यह और्जुड ओ और्खा जो बिल्ड कि temple औरखा फोर्ट complex जो राजमहल और औरखा जो है यह फेमस है for its दो दो elevated इलेवेटेर मिने में में मिनरेट्स दो elevated मिनरेट्स जिसे सावन और भादों और जो फोर पैले से जहांगीर पैले स राजमहल, शीष महल और राय परवीन महल और for its जो concept open banglaze stone work windows देखने हो मिलती animal status depict करता है जो culture है बुंदेल खंड का साथ में यहाँ पे only palace in the India जहाँ पे Lord Ram जो है worship कर जाते है as a king not in God form king की form में होती है ना कि भगवान के यह depict किया जाता है temple in his name Sri Ram Raj Mandir कैलाश मांसरोवर यह यह mixed category है बोथ जो natural और साथ में culture heritage यह site जो है share करती है land escape in the east with Nepal और border by the China on the north जो Indian site है यह large land escape जो है 31,000 square kilometer referred कैलाश sacred land escape जो constitute करता है mount कैलाश और जो lake मांसरोवर in the remote southwest portion जो है तिबद का यह autonomous region है चाइना का और adjacent district जो है in the far western region of Nepal जो four river originate होती है from from mount कैलाश जो इंडस ब्रह्मपुत्रा और कार्नेली कार्नेली एंड सतलज मिनिस्ट्री जो एक्स्टेरनल अफेर्स है यह और्गनाईज करती है 52 जो sites है important इरान और जो इरानिन कल्चर है इरान होम है one of the oldest जो civilization dating लगभग 10,000 BC और इसमें वर्ट यह इंपॉर्ट जिसमें पसार ग्रेड एंड परसी पोलिस जो आर्कमेडिक इंपायर में 6th BC की है तक तक ते ए सोलेमान यह जो जो रोस्टीन सेंचरी है convention जो हुई थी protection of cultural property in the event of armed conflict जो है 1954 का international जो treaty focus करती exclusively जो है on the protection of the cultural heritage during war और जो armed conflict है जो convention define करती है जो culture property होती है mobile या फिर a mobile property of great जो importance होती है to the culture heritage of the every peoples यह जो monuments है जो architecture है और जो art और जो history है वेदर चाहाई religious हो चाहाई secular archaeological sites currently 133 जो signatory है to convention बोथ जो US और जो इरान है यह signatory है इंडिया भी signatory है जो Rome statue है 1998 की found treaty जो है international criminal court यह describe करती है कि war crime any intentional जो अगर attack होता है against historical monuments पे या building जो dedicated है religion education या art और science फे 122 जो country है state parties वो to the Rome statue जो है international criminal court यूएस जो signatory है has not ratified the state statue in US अभी signatory है ratify नहीं किया इंडिया नहीं नहीं नाइदर नाइदर sign किया है ना ही ratify किया है statue को UNESCO का creative sites network UNESCO जो है announce कर चुका है मुंबाई और जो हैदराबाद है यह include करे जारे अमंग 66 जो cities है making total city under the network 264 और select किया गया है इसका जो network है creative cities में on occasion of world sites date 2019 मुंबाई जो है वो मुंबाई जो है designate किया गया था creative city of film film के लिए और हैदराबाद जो है वो creative city उसकी guest gastronomy के लिए earlier जो चिन्नाई और वानसी भी select किये गया है UNESCO city for music के लिए वाइल जैपोर जो है वो क्राफ्ट क्राफ्ट और जो art form से उसके लिए select किया गया है अब UNESCO creative cities network ये initiative जो create किया गया था 2004 में जो promote करता है corporation with among cities have identified जो creativity है as a strategic factor for sustainable urban development जो city है currently make up this network network work together together towards a common objective place करना जो के यह place करता है जो creativity और cultural industries है at the heart of at the heart of their development plan है at the local level पर और cooperative activity at the international level ये जो बाइज जोइनिंग the network जो जोइन बाइज जोइनिंग the network जो cities commit कर रहे हैं to sharing their best practices है और developing करना जो partnership involving जो public और private sector है साथ में civil society जो है strength करेगी creation production और जो distribution है और dissemination जो है of the culture activity goods and services जो network के cover करेगा जो severe creatives field है जाहे वो craft और fork art को लेके होचा design film gastronomy music music media art literature previously तीन इंडियन city जो है recognize करी जा चुकी है member of u u c c n जिसमें जैपूर जो craft और for craft और fork art के लिए 2015 में वानसी जो है creative city of music के लिए 2015 में चन्नाई जो है creative city of music के लिए 2017 में ministry of culture है ये normal ministry है for all matter जो UNESCO relating to culture से होते हैं festivals अंबू बाची मेला अंबू बाची मेला एक biggest religious festival है of eastern India का in the border of state आसाम में जो celebrate होता है recently ये अंबू बाची मेला annual festival है जिसमें चार फोर डेज का रहता है कामाख्या temple में ये निलांचल फिल्स जो है गौहाटी की वहीं पे आसाम का आसाम में bank of bank of bramabhutra river पे कामाख्या temple जो है ये 51 शक्ती sign है जो represent करता है different body parts को और शिवा consort सती और ये considered as one of the prime site है tantanic culture की temple जो believe करता है कि site जो इसमें हिंदू हिंदू देवी हिंदू डेटी सती जो warm है और जो जो जनाइटल fell after after she body to death जो temple section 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 है sectorum है house है योनी का जो पुरा मंदिर हो योनी की फॉर्म में बना है और female genital symbolize करते हैं भाई rock female के genital organ को ये symbolize करते हैं rock के दोरा ये 4 दिन होने वाला event है जो believe करा जाता है कि जो जो प्रसाइडिंग गॉर्डेज है और टेंपल देवी का मक्या जिसे गॉर्डेस और फर्टिलिटी कहा जाता है गोस थ्रू एन्वल में सैकल ओफ मेंस्टूरेशन अब रिलेटेड न्यूस कहें तो करा खराची फेस्टिवल ये वीक लॉंग फेस्टिवल है जो सलिब्रेट होता है एड चतुर दश चतुर दश वेदान्त मंदिर फॉर्टी फॉर्टीन फॉर्टीन गॉर्ट टेंपल्स ओल्ड जो अगर तला त्रिपुरा में जो वर्शिप करते हैं जो है और मदर अर्थ जो पुजा है परफॉर्म होती है वाश आउट जितने पाप हैं एंड जो क्लीन करना अपने पोस्ट मेंस्टुल जो फेज है मदर अर्थ menstruation perform होती है पंदरा दिन तक आफ्टर अंबू बाची मेला और यह जो डे है पूजा का यह 14 गॉड और जो करी आउट होता है रिवर साइद्रा जो किंग थे तरिपुरा के ओफर करते थे पूजा को तो दा फूर्टीन गॉड और गॉडश बट लेटर इट बिकम दा फेस्टिबल ऑफ कॉमन पीपल जो एनिमल सेक्रिफाइज है यह उसो इंपॉर्टेंट पार्ट है अफ दिस फेस्टिबल जो इंक्यूड करता है सेक्रिफाइजिंग और गोट्स एन पिजिंस इसमें गोट लिए 27,000 से 27,000 से 27,000 से 27,000 से 1750 भी सी तक लेकिन जो मोस्ट रिमार्कबल डिवलपमेंट है रिलिजियस फील्ड में इंडिया में फ्रॉम आवाउट 6th century AD यह इस पेड हुआ टैंट टी रिक सिस्म जो टैंट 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 रिजम है यह एड्मिटेट बोट जो व इसको लेके होता था अब जो यह इसका जो इंटेंट किया गया था कि सेटिस्वाइब करना जो मैटिरियल डिजायर है जो मैटिये सेटिस्वाइब करना जो मैटिरियल डिजायर है और जो डिवोटीज है और फिजिकल पोजेशन के यह क्योर करना डे टुडे जो डिजीज और इंज्रीज हैं ब्रामन जो अड़ाप्ट करते थे ते भ्यर्पटे पहले होँ सह ट्राइबल रिच्वल और ओ चाम जो नौ और ऑफ्रिशनली कंपाइड Şar Workshop जाते हैं और इस फॉस्टर रोडों गया बाएदम टेक्टिनिजम जो है परमिट परमिटेड परमिटेड जैनिजम, बुद्धिजम, चिर्चनिटी, शेविजम और वैशनिजम, मंदला जो है यह वर्क आफ सेकरेड आर्ट जो है टैंट्रिक जो टिबेटीन बुद्धिजम होपायती अंडेस्टेनिंग जो है म लाई हरा हुआ, लाई हरा हुआ, हरोबा, हरो, हरा ओबा, यह celebrate हुआ है, यह five day long ritualistic festival observe in money puri maitri community के दोरा celebrate कियाता है, लाई हरा, हरा, ओबा, जो festival है, यह festivity of God, और जो marry making of God, भगवान की शादी से related है, यह festival जो है, mark to celebrate, जो creation of universe, और जो recollection of the evolution of plant, animals and human being, जो festival है, observe to honor among lie, duty of the state, यह जो festival है, observe होता है, to honor among lie, duty of the state, during the festival, जो men और women dance करते हैं, in front of ideal, जो God और जो Goddess होते हैं, और perform करते हैं, dance, dance drama, enactment of khambha and thobie, जो hero हैं और heroine of popular folk player, यह celebrate होता है, through oral, जो literature है, music और dance और ritual, मैत्री जो है, यह majority, इतने group है, of the state of Manipuri, यह significant population, जो मैत्री की है, also settled in the domestic neighboring, जो state है, आसाम में, मेगालिया, और तृपुरा में, कंटिजनेस एरिया, जो है, बंगलादेश और मायनमार में भी, यहाँ पे, मनिपूर में, मैत्री लियॉन, यह speak बोलते हैं, और, टिबट बर्मन लेंवेज, one of the, जो officially recognized language of India की, जो include किया गया है, 8th schedule of the constitution, in 1992, अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, जो कुट पुई, जो कुट पुई, यह मिजोरम गॉर्मन ने organized किया है, जो पुट कुई festival, जो at least 10 states across India में, और country जैसे US, मायनमार और बंगलादेश मना जाता है, यह जो event है, witness, various, जो culture programs है, by different, मीजो ट्राइब के दौरा, और exercise, जो है, यह attempt, जिससे unify करना, और strength करना, जो बदर होड है, अमंग वेरियस, जो मीजो ट्राइब है, living in different part of the world, other important, जो festivals है, मिजोरम कें जैसे मिम कुट, मिम कुट, जो मिम कुट है, यह अगस्त और सितंबर में, जो मेज क्रॉप रेडी हो जाता है हार्विस्टिंग करने के लिए तब चाप चाप चार कुट ये मार्च में और थाल फांग वांग कुट ये मना जाता है मीजो जो है ये पीपूल एथनिक ग्रॉप है नेटिव है नॉर्थ एस्टन इंडिया वेस्टन बर्मा और जो इस्टन बंगलादेश ये कवर करते हैं several ethnic people जो स्पीक करते हैं कुखी चिन लैंवेज और मीजू टेडिशनली जो प्रेक्टिस करते हैं स्लैश और अन बन अगरिकल्ट्र मूविंग डियर विलेच फ्रिक्वेंटलिंग अमंग जो प्रमिन्ट है मीजू ग्रूप जो है जो मीजू ग्रूप है यह लुशाई पवाई लखर हमार में पायाते हैं यह त्रिपड़ा यह मनी पुरी मनी पुरी में अब आधी आधी महोसो नेशनल ट्राइबल फेस्टिबल जिसे आधी महोसो और गुर्णाइज वा रिसेंटली और यह जॉइन्ट इनिशेटिव जो थी यूनियन यह यूनिस्ट प्रणिबल फेस्टिव जो है एक्स एक्जबिशन जो होता है सकम सेल भी होत ए ट्राइबल है आधी क्रफ्ट जो आट और पेंटिंग फैब्रिक और जो यह य्यूनि जो थीम है महोसो की सेलिवरेटिशन ऑफ दा स्पेटारिशन अफ दास्पीट ऑफ सेलिवरेशन आफ द दा एलेक्टोनिक एंडिजिटल इस्किल आफ देवल एजए स्पेशल अटेंशन ट्राइफ जो है यह मिनिस्टी ओफ आफ ट्राइबल अफेर्स में आता है यह इंस्टैबलिश वा था मैं इंगेज यह मार्केटिंग कर आता है डेवलोपमेंट आफ देवल प्रोड़क्ट जो ट्राइबल आर्ट या फिर क्राफ्ट जो अंडर दा ब्रैंड नेम ट्राइबस आफ इंडिया ब्रांड नेम इसका जो है ट्राइबस इन इंडिया ट्राइबस ट्राइबस इंडिया यह एक्ट कर यह एक्ट आज एजनसी फॉर कैंसलेशन जो और एक्सपोर्ट एंपो ओढ़क जो कुछ क्ल राटे कल्ट्र फिस्टिवल मनाया तो जी से आश जा धाई भीज आस्था या फैस्टिबल यह जो है आजए जैर अ सब्सक्राम थे रेन सेलेबरेट कियाता है खची जो कम्यूटी है खच रीजन की डेजर्ट एरिया की गुजराद यह उबसर करती है खची जो न्यू येर एस पर जो इंडिजनेस क्लेंडर होता है गनेश लक्षमी और जो अदर रीजनल देवी होती है उनकी पूजा की जाते है इस वोकेशन है यह मार्क करता है जो end of the harvesting season है आसाम में और अधर जो harvest festival है different part में जैसे बैसाकी पंजाब में पोहिला बैसाक बंगॉल में और पत्थांडू तमिलनाडू में विश्नू इन केरला बोंगाना बोंगाना एक टाइप का जो हार्प है जो vibrating or read instrument है यूज कियाता है प्रैमिली मेला खीर भवानी मेरा खीर भवानी जो मेला है स्टार्ट हुआ था जेस्ट अस्टमी को biggest religious function of the displaced community कश्मीरी पंडिट जो fled हुए थे भगा दिये गए थे their home for their life in 1990s में ये जो था famous राग्या देवी टेंपल जो है जेके का और गधर बल डिस्टिक में जो कश्मीरी पंडित हैं विजिट करते हैं फाइफ अधर जो टेंपल है तुलमुला गंधर बल डिस्टिक में तिकर कुपवारा में लक्ति पूरा अश्यम हो मोका अनंत रांग में माता त्रिपूर सुंदरी देवसर में माता खीर भवानी मन ज्ञांगम इन कुलाम डिस्टि जो बॉर्डर है श्राइन एलॉंग इंटरनेशनल बॉर्डर जो फेर टेक्स यहां पर जो श्राइन है बाबा दलीब सिंग मन हस जो सेंट पॉपरली बाबा चामलियान इन संभा डिस्टिक में लूई नगाई नी लूई लंगाई ली मनीपूर में होता है यह जो सीड अशर जोई और पॉस्परिटी और जो स्टेंथ है बॉंड और वननेस और ब्रदर हुड अमंग अधर कम्यूटीज में चछट पूजा चट पूजा बिहार जो फेस्टिबल है बिहार का नेबरिंग स्टेट यूपी जहर खंड और मद्रपुदेश का नेपाल चट पूज जो है विच डिवोट वर्शिप वर्शिप सन वर्शिप करते हैं सन की रिवर्स की और वाटर बोडिज की एक स्टॉल दा डाएट वर्चू आफ दा नेचर जो हर्ण विर फेस्टिबल है ये नागालेंड मैं मैं अधर लाजिस्ट फेस्टिबल है इंडिजनेस रूजु वारियर ट्राइब है नागालेंड जो एम है रिवाइब करना ओर प्रोटेक्ट करना जो रिच यूंज आगालेंड का जो डिस्प्ले करना इस एक्स्ट्रा वैंग गना और जो डिशन जे हैं यह और्गनाईज होता है हर साल इन दे वीक उफ दिसम्बर में जो फेस्टिब named after hornbill जो most venerated bird है species in the state जो इसका importance है reflect करना जो number of tribal cultural expression, song or dance जग नागोबा जट्रा नागोबा जट्रा तिलंगना में ये जो ट्रैबल फेस्टिबल है अदीलावार डिस्टिक तिलंगना में होता है second biggest tribal कैनिवाल है जो celebrate किया जाता है जो मेसारान क्लाइन है गॉन ट्रैब ये मेसाराम मेसाराम जो क्लाइन है गॉन ट्रैब का गुसादी डांस जो performance है डांसर जो होते हैं गॉन ट्रैब के major special attention of the event सूरज कुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला हर्याना में जो largest craft है फिर इन वर्ड और ये और्गनाइज हुई थी 1987 से शो जो रिशनेस है डावर्सिटी है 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 एंडी क्राफ्ट हैंड लूम और जो कल्चर हेर्टेज ओफ इंडिया सूरज कुंड डिस्टिक जो फरीदाबाद हर्याना में 34 जो सूरज कुंड इंटरनेशनल जो क्राफ्ट मेला था 2020 जो स्टेट ऑफ हमांचर पिदेश चूजन दर थीम स्टेट 2013 में जो फियर ये अपग्रेट किया गया था जो इंटरनेशनल लेवल एराउंड टुन्टी जो कंट्रीज पार्टिसपेट करेंगी इस फियर में और और और्गनाईज किया गया है सूरज कुंड मेला और्थर्टी ओफ हर्याना टूरीजम इन कोलाबरेशन विद दे यूनिन मिस्टर ओफ टूरीजम टेक्स्टाइल कल्चर एंड जो एक्स्टेरनल अफेर्स हैं मुरा मुरा जम पम मुरा जब मुरा जापम रिच्ट्वल एड पद्म नस्वामी टेंपल करेला में यह जो है रिच्ट्वल यह 18 सेंचुरी में त्राउन को त्राउन कोर के किंग मारतंड वर्मा जो थे त्राउन कोर के किंग मारतंड वर्मा जो थे उन्होंने कंड़क्ट कराया था, once in six years, छे साल में एक बार होता है, involved होता है, इसमें chanting of लिकवेद की chanting होती है, यह जुर्वेद और शामवेद by scholar की दोरा, animal sport in, animal sport in India, इसमें जाली कट्टू, जो traditional bull chasing sport है, Tamil Nadu का, जो organize होता है, during harvest festival होता है, पॉंगल का, और यह जाली कट्टू, जो है, संगम literature में देखा गया है, खंबाला, खंबाला, यह local name है, bull race जो होती है, Tamil Nadu में, और during जो race bull होती है, वो made to run और जो fastest win करता है, prize, इरूथू विदूम, विज्जा, यह another buffalo race है, करनाटका में, पोरांग festival आसाम में, यह जो festival होता है, नारा सिंग भी हू, नारा सिंग भी हू, festival जो harvest festival होता है, celebrated by the missing, यह जो farmers होते हैं, blessing लेते हैं, mother earth safe from them and their crops के लिए, फिर वसंथो सावम, आंदर प्रदेश में, यह तिरूमला जो temple है, तिरूमला जो temple है, arrival of the spring season में, और यह जो king अच्चियू तरन, 1460 में, यह celebrate करते हैं, 3D का जो तरन, योदसी, जो चत्र दसी और पुरनमी में बना जाता है, चैत्र मार्च और अपरेल में, माकरा वीलाकू, माकरा विलाकू, यह festival केरला में होता है, दो मन्त का होता है, long festival होता है, सबनी माला टेम्पेल से लिट वेट करती है, इसको occasion और मकर सक्रांती है, भटू कुमबा, भटू कुमबा festival, तिरांगना में यह nine day floral festival होता है, जो दुर्गा, नौरात्री, भटू कुमबा, जो means mother goddess, जो alive हैं, और जो festival represent करता है, cultural spirit of तिलांगना, symbolize की जाती हैं, इसमें goddess of womanhood, यह festival, इंट रिग्रेडेड इस्प्रिंग फेस्टिबल ऑफ गॉर्डेश गौरी, पहर, पहरपुर वरली महराश्टी, यह special यात्रा होते हैं, दूरिंग दा अशधा मंत में, जो अलांदी विलेज है, continuous, continue from 250 km, जो अंटिल जब तक pilgrimage, रीच नहीं करती, विठोभा, टेंपल तक, पंध, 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 महराश्ट में, सब्रेल जो पैलेंक्विंस होते हैं, डोलियां, करी कर जाती हैं, डूरिंग विच जो गंटेन, पडुकाज जो होते हैं, और वेरियस जो सांग और जो टोटल डूरेशन होती, किस दिन की एंडिंग होती है, असाड, अस्टमी, एकादसी को, और वर्ली जो टेडिशन है, ये स्टार्ट होई थी, सेंट, दैनेश्वर, ग्रेट जो ग्रेंड फादर थे, दयाम, बाक, पंध, कुल, करनी, दैनेश्वर, हिमसर्फ जो हैं थे, सेंट थे, लाइक, जो नाम देओ, स्वावत, स्वावत, मली और तुर्काराम, जो पार्टिसिपेट करते थे, वर्ली यात्रा जो होती थी, दूरिंग लाइफ टाइम, ये पार्टिसिपेंट नोन ऐस वारकरीज, इनको वारकरीज करते हैं, इसमें न्यू फाइंडिंग आवदा, डिकलाइन आवदा, हरपन, जाना में है, ये ये वन आफ दा फाइफ नोन बिगेस्ट जो टाउन टाउन शिप है, और हरपन सिविलाजिशन और इंडियन सब करनेंट, जो पांच बिगेस्ट टाउन शिप हैं, इंडिया में, उसमें हरपन सिविलाजिशन से, उसमें से, इंडिया में ये एक हैं, इसम में having mud brick हैं साथ में bird brick houses with proper drainage system देला है ceramic industry मिली है जो red wear के दरा और ritual system जो happens का था animal sacrifice पिड़ मिली है recently center ने move करा है moving ahead with the with with its plan to develop करेगा राखीगड़ी को राखीगड़ी को as a develop करेगा राखीगड़ी को as a tourist hub और setup a museum लोथल लोथल जो है located between सावरमती रीवर सावरमती और उर्सकी ट्रिब्यूटी जो भोगवा भोगवा जो सौरास्ट रीजन में है गुजाद के यह major maritime activity center था for harapan civilization dating from 3700 BC और वर्ड का oldest man made dockyard था यह इंडिया और पॉर्टुगल में corporate करता था setting up setting up the national जो maritime heritage museum था at the Lothal in गुजाद national maritime जो heritage complex था यह likely to be built in the public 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 private partnership और जो have a huge जो museum था display करता था इंडिया के heritage heritage of inland waterways जो trade through the people trade through water route के दोरा और जो project यह जो project था being implemented by the ministry of shipping through the सागर माला project जो सागर माला प्रोग्राम है with the involvement of the archaeological survey of India और state of gujarat and other stakeholders अब जो paper paper tilt किया गया है कि एक ancient harapan genome एक ancient harapan genome lack our ancestry from the stepped pastoralist and in Iranian farmers यह published हुआ recently जिसमें challenge कर रहा था many noted notes point of invasion Aryan invasion theory से जो paper indicate कर रहा था कि there was no Aryan कोई भी Aryan invasion नहीं हुआ and no Aryan migration that all जितने developments है right from the hunting gathering stage जो है to the modern times in the South Asia वो developed हुआ indigenous people के द्वारा ही किया गया अब जो about Aryan invasion theory है अब जो British archaeologist है वर्ट मॉल्टी मियर वीलर मॉल्टी मॉल्टी मर्वीमर जो nomadic और इंडो-european stripe मानते थे और यह called Aryan जो है वो nomadic थे इंडो-european थे और इन्हें steep pastoralist of the of इसे steep pastoralist और और from the Antolian और इतारियन फार्मस कहता था जो इन्हें आरियन कहता था यह suddenly over blame हुए और conquered कर लिया जो इंडेन इंडेस रिवर वैली थी causing the decline of इंडेस वैली civilization उन्होंने ये भी कहा कि many unburied जो corpies जो इलाशें हैं found in the top level of Mohan जोडारो जो और archaeological view जो है वर victim of war यह जो theory suggest करती थी कि उन्होंने यूज किया था horses और जो advanced weapon थे अगेंस दपीसफूल जो happen people थे और जो हर आरियन्स थे may have easily defeated them आरियन को आसानी से हरा दिया evidence जो मिलते हैं रिगवेद में कि रिगवेद समय में अगें जो refer किया गया कि जो fortress था of dasas और दश्यूज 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 जो वेदिक गॉर्ड इंद्र थे उन्हें पुलंदर कहा जाता था meaning destroyer of forts जो geographical area था habitation का of rigvedic areas including पंजाब और गंधार हर हकरा region यह जो since there was no remain of other cultural group वहाँ पे कोई other remain cultural group नहीं मिलता है having fort in this area जो historical phase था wheeler believe करते थे कि it was the harappan site यह harappan site है जहाँ पे there were being described in the rigved है rigved जो mention है place called hari upia hari upia जो place है यह located on the bank of river ravie और जो आर्जेंस है fought a battle है यहाँ पे battle लड़ा गया जो name है place का sound very similar to the harappa और यहाँ पे evidence मिलते है लेड वीलर जो है conclude that it was it was rn invader जो destroy कर रहे थे city of harappa को जो fact given by the new study inhabitant of the indus valley civilization जो जिसमें distinct indigenous people जो distinct indigenous people जो थे और जो dna है skeleton remains का match कर रहा है with the local population के साथ अब जो skeleton remains जो skeleton remains found in the in the upper part जो था citidal area में मोहन जोड़ों में belong to those जो died due to flood के हो जैसे जो मर गये थे died to flood जहाँ पे not masked by rn के आरे ने निमा रहा था उन्हें as hypothesis by the more severe wheeler साथ में कुछ जो कुछ amount जो है movement movement of people from central कुछ movement जो था central Asia के साथ mixing हुई उनकी genes और with population here but it does not change the ancestry of the indus valley civilization इससे उनकी ancestry जो थी once उनका नहीं बदला there is no attack ऐसा कोई attack नहीं हो था that replace the entire population the genome heinders valley civilization का is from population to do that is the large source of south ancient your population had no detectable to population and you have a detectable and sister Joe from Steve pastoralist or from the Antalya or Iranian farmers farming youth he who brought to be region through your migrations were from from Iran or to most significantly that you happen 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 जीन्स थी वो प्रेजेंट इंद वेरिंग कॉंटिटी इन ओल साउध एंशन अदर थियोरी जो अफ डिकलाइन ओफ रपन सिवलाइशन इसमें बताता है कि वेरियस जो अधर थियोरी जो सौराउंडिंग डिकलाइन दिखाते हैं अपन सिवलाइशन जिसमें पहला है जब हो गया आर्थ को एक जोन से कृटनिज में होता है क्योंकि जो डिकलाइन होता है सिटल्मेंट आउटसाइड इंडिस वैली विल नॉट भी एक्स्प्लेइन बाइशन था और इससे ब्रॉट सेंड और सेंड और सेंड रादर दन फ्लेट सेंड आके इससे ना की उनली जो डिसर डिसर डिसरेशन ओफ दा महन जोड़ बात नौट इस डिकलाइन इंक्रीज एरी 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 अरेटी और एंड ड्राइंग अप ऑफ दा गाघर जो वेरियर एज एविदेंस मिलती इंक्रीज वा जिसमें एरीट कंडिशन हुई और जिसे डिकलाइन कि सद्धीक पुर सिंग सिनौली इलाइकली तो गेट नेशनल इंपॉर्टेंस टैग सिंग सिनौली जो है सपोस्ट वी दा लाजस्ट नेक्रो पोलिस नेक्रो पोलिस आफ लेटर लेट हरपन पीरियर्ड जो लोकेटेड है लेफ्ट बैंक आफ रिवर यमना में आर्क मिले हैं जो सौर्ट मिली हैं और जो अब्जेक्ट जो पॉइंट कर रहे हैं तो दा प्रिजन सौफ वार्यर क्लास अफ पीपल जो रीजन था दिरिंग दा कॉपर ब्राउंस एज तीरह तीन सो बीसी से लेकि बारह सो बीसी तक ये अनार्थ अनार्थ जो अंडर केमबर थे डेकुरेटेड लेगेड कॉफिंस हैं साथ में जो राइस और दाल इन पॉट्स में और इनिमल बोंस बरीड विद देर बॉड़ी ये भी हमें यहां पर देखने को मिला हैं संगमेज ये जो न्यूज में था एक्सकैवेशन जो होई है एड खिलाडी तमिल नार लिव किया था थार्ड बीसी से लेकितार डेटी तक संगम एरा जो था रिफर करता है पीरेड जब अर्लिएस्ट वर्क तमिल में चालू हो जिसे संगम लिट्रेचर कहते हैं और ये कंपोज जो टेक्स था उसे संगम विकॉस ये जो सपोज हैस बीन कंपोजड और जो कंप वाइगाई प्लेंस वाइगाई प्लेंस की ज्दी की ज्दी जो साइट थी बिलॉंग फिस ब्लें जो हैपन इन तमिल नाडू अरूंड 6th century बीसी अस इट वैपन इन गंगैटिक बीन जो गईगाई प्लें था अटेंड जो लिटरेशी थी और लेर्ट अर्लिए जो जिए 6th century बीसी में और बहुत देर और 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 अविदेंस ओफ प्रिजेंस ओफ जो है गेरियन सोसाइटी थी कैटल रियरिंग और जो वेरिंग इंडस्टी थी वेरियस जो सोर्स है एविदेंस के जो डिटर्माइन करते थे संगम एज जिसमें स्टोन इंस्क्रिप्शन जो था इस्टोन इंस्क्रिप्शन अशोक अशोक एडिक्ट जो था चेरा चोल और पांड हादी कुमभा इंस्क्रिप्शन जो कालेंगंगा किंग और जो इंस्क्रिप्शन वेल वी कूडी जो थीरू को वीलूर एटी सी जो क्वाइन जो क्वाइन मिले हैं अधराई के पा अब्रू के साथ ड्रिंग संगम एज वो भी फाउंड इन दा अरी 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 का मेंडू नियर पॉंडी चेरी अरी मेंडू जो पॉंडी चेरी है वहां से जो मिले हैं आर्ट लॉजिकल जो फॉरेन अकाउंट्स है इन एडिशन जिसमें संगम लिटरेचर जो है फॉरेन चीफली कंसिस्ट करती थी तो तोल तोल का पीम अर्लियस उसके बाद इत्थू को इत्थू कोई इत्थू कोई को इत्थू कई और पत्थू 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 यह जो वर्क है एविदेंस यह वर्नेबल इंफॉरमेशन है जो नो दा हिस्ट्री ओफ संगम तोल का P.M. जो राइटर हैं बाइ तोल का पियर जो जो घंसेडर्स एज अ ग्रामर ग्रामर नामर दो इंकम पास पोलिटिकल और जो सोशो एकनॉमिक सिनेरियो थे अप यह थो एक तो इत तो जू टो कोई तो कोई जो एट आर्पलाज एनलोग एन त्रो एंथ दो Loggies comprises eight works पत्थू पत्टू पत्टू जो ten ideas contain ten जो different literary work है दो epics मिले हैं जिसे सीला पत्थी सीला पत्थी गराम सीला पत्थी गराम ये इलांगो अधी गल के दोरा मनी मेंगलाई मनी मेंगलाई बाई चित्था लाई चंथा नार ये belong to the post संगम ये believe किया गया तीन जो संगम exist करते थे first संगम जो flourish हुआ at मदुराई दूसा जो संगम था वो कापाडपुरम और जो पांड्यान किंग्स ने established किया था third संगम जो है मदुराई में था पहला मदुराई में था दूसा जो था वो कहते हैं कपाडपुरम कपाडपुरम और तीसा जो था वो मदुराई में था जो संगम एज थी संगम एज पॉलिटिक से अगर बात करें तो तमिल तमिल कंटी जो था वो रूल किया था तीन डैनेस्टी जो थी जिसे चेर चोला और पांडे जो विद रॉयल जो इंबलम था बो टाइगर कार्प फिश बो तीर शेर और फिश जो हैरिटी मोनार्ची थ यह वाज ता फॉर्म आफ गवर्मेंट दूरिंग दूरिंग संगम पिरेड मिल्टी अड्मिस्टेशन जो था वो एफेक्टिवली और नाइस किया था दूरिंग संगम एज और इच रूलर जो था वो हैड़े रिगलर आनमी संगम एज साइटी जो तोल का पीम रिफर फाइफ फोर्ट डिवीजन थी लैंड की जिसमें कुर्णी हिल ट्रैक था मुलाई पास्टोरल टाइप का था मरुंडम जो एगरिकल्चर नेडाल जो कोस्टर और जो पलाई डेजर्ट जो पीपोल लीव यह जो लोग रहते थे पांच डिवीजन में अपने रिस्पेक्ट प्रीस्ट होते थे वाई वानी घर जो ट्रेटर होते थे वेला वेला लार एगरिकल्चरिस्ट होते थे जो करेज है और फोमन जो करेज था वोमन का उसो अप्रिशेटेट इन दा मैनी पोएम्स बट जो लाइफ थी वीडियो की और जो मिजरेबल जो प्रैक्टिस थी सती और आगाज इसी समय थे संगम एज टनॉमी इसमें अगरिक Insurance जो ती कॉमन जिसमें विद जो क्रॉप्स लाइग रागी शुगर केन कॉटन पिपर जिंजर टर्मिक और सिनमम और वराइटी ओ फ्रूट्स मिलते थे लैंड रिविन्यू जो था चीफ सोर्स था इस्टेट का इंकम का कस्टम जूटी जो इंपोस की जाती थी यो फॉरें ट्रेट पे हैंडी क्राफ जो थी संगम पिरियड की वो भी पॉपलर थी इंक्लिउट किया गया था वी विविंग जो मेटल वर्क था और जो कार्पेंटी जो शिप बिल्दिंग और नमेंट मेंकिंग ये भी प्रॉमिन्ट था में जो मेंज जो एक्स्पोर्ट होती थी इसमें कॉ एक अवाईयूर अवाईयूर जो respectable woman जो is the household name of Tamil Nadu और यह जो title है more than one female poet जो है receive were active during different periods of Tamil literature जो least four Awais है जो some of the most famous और जो important female poet है Tamil Canon के जो most famous Awai existed during संगम एज ममलापुरम जो second second India India China informal summit took place at ममलापुरम owning to his historical जो लिंक है चाइना के साथ historical significance अगर ममलापुरम का देखें तो यह एक major port था city यह major port city था 7th century में और जो पलवा kingdom के अंदर यह टाउन था इस पलवा किंग जो नर्सिंग वर्मन वन जो थे 60 30 से 668 तक जो नोन एज ममलापुरम और जो आर्टिटेक्चर हेरिटेज था ममलापुरम जो शोर टेंपल है वो कर स्ट्रक्चरल टेंपल था बिल्ड किया गया था 700-728 AD में गर्नाइट ब्लॉक से यह बिल्ड किया था नर्सिंग वर्मन टू ने द्रेविना स्टाइल आफ आर्टिटेक्चर में और यह क्लासिफाई किया गया यूनेस्को वर्ड हैरिटेज साइड में भी पंच रथास जो फाइफ रथ हैं और चैरियाट हैं यह विद दा पंडवाज और जो अधर एसोसियेशन थे प्योर्ली और लोकल करेक्टर अरजुन पैलेस जो है वो 27 मीटर इंटू 9 वर्ड लाज बेस बेस रिलीफ हैं जो लगभग ओवर हैंडेट स्क्लप्चर जो हैं गौर्ड की बर्ड की ब्रीस्ट की और जो सेंट की बनी ह हैं इसे पॉप पॉपिलरी अरजुन पैलेस पैना पैनेंस तपस कहते हैं अरजुना अरजुना पैनेस जहां पे तप कर रहे हैं यह बिलीफ मानाता है कि इलस्ट्रेशन जो इसलिए यह डिसेंट माने जाते हैं गंगा के डिसेंट ओफ दा गंगाज और कुछ लोग मानते हैं डिसेंट ओफ गंगा गंगा का आना जो है लीजन जो थे भंगी रथा इस्टेंडिंग ऑन लेग पॉस्चर जो प्रे करते थे लॉर्ड ब्रिंग रिवर गंगा डाउन टू दा अर्थ जो प्लीज दा सोल ओफ दा इन गेव टेंपिल है यहीं प्रोमक जो संस्टी ती प्रोमेनट जो स्कलफचर थां इन सिर्पेव लउर्ड विश्नो जो इन गेर नेटिर वारा डाउन यूर्ज कोroads हूंन की त्रेथ यूद relationship with the China के साथ जिसमें King जो agree करते थे help करना China in keeping to check on the growth of Tibet as a powerful nation जो various study जो archaeologists और जो कुछ historians जो है मामलापुरम और जो commercial link थे country जैसे चाइना स्रिलंका और other Southeast Asia countries coin जो थे from China, Persia और Rome जो है वो पाए गए है मामलापुरम में और act as a center trade center for the Pallavas जो Chinese traveler थे हूं हूं तसंग हूं तसंग वो विजिट करे थे region को during the rule of Narasim government 1 और यह कहा जाता है कि बोधी बोधी धर्म जो था connected with Ben taking Gen Gen Buddhism जो China और फिर टेवल हुआ फेंटा फों जाय तामिल नाड़ू कोस्ट फू ग्वाँ जोंग ग्वाँ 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 जोंगू घ्वाँ जोंग ग्वाँ जोंगू पांसो सत्ताई से इनि अले संस्कित जो इंसक्रेप्षिन है साउथ इंडिया से अर्कलॉजिकल सर्विय उफ इंडिया डिस्कवर करा है कि संस्क्रित एक्सक्रप्शन इस साउथ इंडिया जो इंस्क्रप्शन है डिस्कवर की गए है चेब्रोलू विलज जो गुन्टू डिस्टिक अवांधर पदेश ये सत्वाना किंग जो थे विजिया 2007 AD में अर्लियस जो एपीग्रैफिक एविडेंस मिले हैं सो फार सब्त मत्रिका सब्त मत्रिका जो कल्चर था ये प्रिडेट था नागर जुन कोंडा इंस्क्रप्शन जो इच्छासु किंग थे इवावला चंतु मुल्ला जो इशू था 4th century AD में जो कंसिडर करता था अर्लियस संस्क्रप्शन इंस्क्रप्शन इंस सौथ इंडिया प्रिवेशली सब्त मत्रिका कल्चर सब्त मत्रिका जो ग्रुप है सब्त मत्रिका जो कल्चर है वाइडली जो प्रिवेलेंट था दूरिंग दे रूल आफ अर्ली जो क्या करते हैं चालुक्यास थे और बदामी चालुक्यास जो बदामी के थे 68th century AD तक जो वर्शिप थी गॉर्शिप थी गॉर्शिप थी गॉर्डेस की इस ट्रेसिबल एट नागर्चुन कोंडा from 4th century AD जो न्यू डिस्कवरी प्रिडेट करती थी जो अर्लियर रिफरेंस थे और सब्त मत्रिका वर्शिप फांड इन अर्ली कदंबा जो कॉपर प्लेट और जो अर्ली चालुक्यास और इस्टेन चालुक्यास कॉपर प्लेट 200 साल पहले जो कॉंसेप्ट था सेवन मदर जो थी सब्तर मत्रिका और जो फांड जो रिफरेंस इन टेक्स रिगवेद और जो पुरांज और सिला सील पत्राज जो अधर संस्कृत इंस्कृप्शन है संस्कृत बिगें तो कम इंटो एपी ग्रैफिक यूस ओनली इन फर्स्ट सेंचृ बीसी और जो ओल्ड संस्कृत इंस्कृत किन है फ्रम अथरा जो प्रफिक यह दो फाव धत्री है जो घूनागर्ण रॉक इंस्कृप्शन है रुद्र वर्मन का जो गेटेस्ट किंग थे और सेकें वेस्ट लेस्ट एंट जो एकस तरपा लाइन उफ कस ताना जो रिटन इस्कृत्षन है शॉर्टली आफ्टर एडी एक्सो पचास रिप्रेजेंट करते थे जो टर्निंग पॉइंट था हिस्ट्री ऑफ एपिग्राफिक संस्कित जो फर्स लॉंग एक्सेप्शन रिकॉर्डर है इंटारली इस मोर और लेस्ट जो स्टेंडर संस्कित थी एज वेल आज जो फर्स ए संसिव रिकॉर्ड था इंदा पॉइटिक स्टाइल और जो रिजन था अर्ली गुपता जो इंपरर्स जो थे फॉर्टीन फॉर्थ संचरी के एडी वो संस्कित जो थी फाइनली इंस्टेबलिश हो गई थी एज दा एपिग्राफिक लैंवेज और जो पर पार एक्स पार जो टर्निंग पॉइंट अपियर देखने हो कि मिला इंस्क्रेप्शन में समुद्र गुपत जो कि लेट फॉर्थ सेंचरी में इस्पेशली जो आनंद आलाहबाद पिलर इंस्क्रेप्शन है जिसमें डिपिक्ट होता है फ्यू जो ट्राइवल थे अदो और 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 फॉम पुहार जो था to be digitize reconstructed form for pppppppppppppppppppppppc जो प्यूट सिटी था तमिल नाड़ों का वो समझ होगया अंडर सी एक हजार साल पहले यह यह बिंग डिजिटली रिकंस्ट्रक्ट किया जाएगा अंडर इंडियन डिजिटल हेरिटेज प्रोजेक्ट जो फूम पुहार जो है यह पुहार या फिर कावेरी पटनम जो सर्व अल्ली चोला जो डाइनस्टी थी छेसो से तीन सो बीसी यह लोकेट जिनका नाम इलांगो जो था अदिल अदिल गल्ड यह यह मेग सेवरल जो मेंशन अबाउट अबाउट दा टाउन यह आसो फांड मेंशन इवें द अकाउंट ऑफ़ग पिलीनी और पिटोली और जो पेरिप्लेस अफ़ड़ अरिः एर एरार्थियन सी इरार्थियन सी की जो पीली की आकाउंट से पतॉलिक और परीट प्लस के ज़ो अरतियंग के रिखांद चलता है यह संवर्ज हो गया थै ये होगया था दू कादल कोश्च और राईजिंग जो sea levels हुए एक हजार साल पहले तो पूलम पूर जो है ये वागाई नदी के पास है ये जो इंडियन डिजिटल हैटेज प्रजेक्ट है ये इनिशेटिव है डिपार्टेंट आफ साइंस एंड टेक्नोलजी फॉर डिजिटल डोकुमेंटेशन एंड इंटेप्रेशन करेगा आफ आवर टेंजिबल और इंटेंजिबल हैटेज ये जो बेसिक गोल है आई डी आई डी एच का प्रजेक्ट की वो बिंग जो फाइन सेनर्जी थी जिए इस्पेशल टेकनोलजी विद मैचूर आई सीटी टेकनोलजी के साथ जो हेल्प करेगा प्रिजर्व यूज और ज जो इस क्लॉर्जरी स्टीज ऑफ इंडियन है टेज फास्ट जो प्रजेक्ट था ये यूज किया गया था इंज डिजिटल हैं पी ये सबसे फ़ले डिजिटल हैं पी के लिए उसक्यागा था सम इंपॉर्टन जो एंशेंट सिटी इस ते जिसमें सूरत भी हार इसूरत जो 300 BC के बीच में Chinese यूज करते थे foreign ship जो purchase, purse, glass और जो rare stones होते थे return they sold gold और silk मधुरा या मधुरा या मधुराई तमिलनाडू में एक capital थी पांडियास की PM पांडियास की मधुराई थी जो control करती थी जो pearl fisheries of Gulf of मनार की भरूच भरूच जो today भरूच और बारी घजा गुजराद जो situated on the river river bank of the river नर्मदा जो link करता था all important जो marts थे roadways फिर है शौरास्ट या फिर सव इस्त्रीनी सौरास्ट जो today सोराथ था डिस्टिक जो है गुजराद का ये important trading center था इंडो गरिक का इस्तरीन अफिर फिर सौराद ये प्रेजेंट डे नाला सौराद जो पागहर डिस्टिक है महरास्ट में पागहर पालघर जो डिस्टिक है महरास्ट में और जो इंशन पोड था सौराद वो important पोड था इन western इंडिया trading with trading with mesopotamian Egypt mesopotamian Egypt kochin Arabia and Eastern Eastern Africa में होता था मुझ मुझीरिस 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 ये ancient इंडो रोमें रोमें पोर्ट था मुझीरिस मुझीरि की मालाबार कोस्ट पे केरला बैक वन संच्री बीसी कौर कोई ये थो थो को थो थो कुंटी डिस्टिक जो था तमिलाडु का ये डेट बैक लगभग 2000 साल पहले और अरली कैपिटल था पांडियास का और ये जो था गेटेस सेंटर था पर्ट फिशिंग इन एन्चेंट वर्ड पोर्डू का ये पोर्डू का या अरिक मेंडू जो पोर्डू चेरी जिसे नाम दिया गया है पोर्ड सीटी था मेंशन फर्स्ट सेंचुरी पैरी प्लस मैरियस एर्थी राई जो कनेक्शन देखने को मिलता है ओवर सीज जो ट्रेडिंग होती थी इंशन इंडिया में तामरिला पिती ये जो पोर्ड था लोकेटेड इन दा प्रिजेंट टाउन जो है तामलुक जो मीदिनापूर वेस्ट बेंगौर में जो तामरिली पित्रा ये तामरा जो है कॉपर के लिए जो माइंड नियर बाइं गत्सिला इन सिंगभूम डिस्टिक और बिहार एन एक्सपोर्टेट थो दिस पोर्ड सोपत्तामा और मारकनम ये सिचुटेट था तमिल नाड़ो और मनसूली पत्नम सिचुटेट इन आंधर प्रदेश दसा दसा दसार ना दसार ना उडिसा में और तगा तगारा तगारा सिचुटेट इन महराश्ट कनेक्टिंग कल्यान विद वेंगी अल्ली हुमन लीवड इन दा नौर्देन इंडिया आट असी हजार असी हजार इयर्स इगो अर्कलोजिकल एक्सेवेशन करीड आउट हुआ है इन दा ट्रेंचेज जो थे धाबा इन अपर सोन रिवर वैली में मद्दपदेश और जो फांड एविडेंसेज मिले हैं इस कंटिनिवर्स जो यूमन ओक्पेशन के इन इस एरिया लगभग असी हजार असी हजार अस एटी थाउजन साल पहले है जो एक्सेवेशन अन अर्थ लाज जो टूल इंडेस्टी जिसे लिथ लिथिक इंडेस्टी जो स्पैनिंग ओफ पीरेट देखने हो को मिला टोबा सुपर इरप्शन जो लाज मेगालिथिक तूस थे वो डेटेट यहां पर इने मेटिंग ओफ दिस रीजन बाइ यूमन अन डिस्टर्ब्ट बाइ सुपर इरप्शन जो टूस इस्ट्रॉंगली रिजंबल करते हैं इस्टोन टूल आफ्रीकन मेडल स्टोन एज जो था अरेबिया और जो अर्लिएस्ट आर्टिफेक्स थे ऑस्टेलिया से स जो यह इंपॉर्टेंट रहा कि जो फेस जो फेस है कमपीटिंग जो थेवरीज हैं फस्ट जो प्रिजंस है हुमन पॉबलेशन इन डिफेंट रीजिन आफ दा वर्ड में ऑन यूमन डिस्पर्जल फ्रॉम अफरीका ऐसा माना जाता है अफरीका से सब लोग बाहर गए जो कॉमन व्यू था विद रिस्पेक्ट तो होमो सैपिन जो माइगरेशन वास दैट की मॉडर्ण जो यूमन इस्पेड आउट अफरीका ओनली इन दा लास्ट पाचास साल पहले जो रिसेंट टाइम है फॉसल एविदेंस जो सजेस्ट करते हैं जो मॉडर्ण यूमन स्थे व वालकनि विंटर है फॉसल पहले तो टो बाज वालकनिक शुपर एश्पिर अप्शन हुआ रूंट संटर अरूं सुमत्रा बली माना था की कोई अलमोज जो डिकेड लॉंग जो इस पल्वा कोल वेदर जो वेदर वेदर अवेंटर अक्रॉस मैन पाट अट और इस तर इस अश्या निओ लिदिक एज और एज निओ लिदिक निओ लिदिक एज शीवा शीवा लिंग डिसकोबर 18 फूट शूर लिंग जो है डिसकोबर किया गया है एड़ बैर बैर वेश्वरह स्वामी टेंपल एट एटमप दा मा मोपूर्य कर लॉन यह यह लिंग जो है बिलीव तीन हजाद से 2820 तक जो डिस्कवरी थी शिवलिंग ये थाल लाइट उजारा डालेगा जो रिलिजियस प्रैक्टिस होती थी नियो लिथिक सिवलाजेशन में डियूरिंग विज जो पीपूल यूज करते थे वार्शिप आफ गॉर्ड और गॉर्डेस स्टेंडिंग पॉस्चर में नियू लिथिक जो है ये फॉलोड जो पहले लिथिक के बाद आए जो तीन टाइप की लिथिक है एक है पहले लिथिक मिजो लिथिक नियू लिथिक जो नियू इस्टेंड नियू स्टोन एज कहता है फॉलोड पहले लिथिक पिरियड जो एज ओफ चिप्ड इस्टोन तूस अभी ये प्रिसाइडिट ब्राउं से और ये कर्टराइज करता था था वाइस टोन तूस जो हैं शाप बाइपॉलिशिंग और ग इंपॉर्टन जो नियू लिथिक साइट है इंडिया में बुज्जर होम जो गफ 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 कारल कश्मीर में मो चोपनी मांदो चोपनी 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 मांदो यूपी में ब्रंभकिरी और टेल का कोटा करनाटका में चिरांग जो बिहार में फिर एक नगर नगर्धन ना नागर्धन रम टेक तलूका नियर नागपूर जहां प्रवाइड़ कॉंक्रीट जो एविडेंस मिले है लाइफ रिलीजियस और जो एफिलेशनेशन और ट्रेट जो प्रैक्टिसेज हैं वकटा का डैंस्टी का अब जो एक्सक्रिवेशन मिला है प्लेस जो नागर्धन य जो शी टूक ओवर जो वाटा काटा किंग्डम जो था अंडर अदर अदर असदन डेमिस और रुद्र सेन टू जो कले सीलिंग है यहां से सीलिंग यह एक्सक्रिवेट की कहीं फॉर फॉर्स तैंड जो दिखाती है कि इनके जो सक्सेसर फीमेर रूलर विदिन दा वकटा का यह जो सीलिंग है बियर दा नेम इन दा ब्रामनी स्क्रिप्ट और जो डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्ट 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 डिपिक्शन जो मिला है कोच विच दा साइन ओफ वैशनवा एफस्टेटिट बाई है वैफस्टिलेशन है यह जो सीलिंग है कटा का ये रूल फॉलो करते थे श्याव सेक्ट ऑफ हिंदूरिजम बड़ जो कुईन पावर थी अलाउड हर टू चूज जिनिटी ऑफ वर्शिप जो प्रैक्टिस थी वर्शिप नर्संब जो महरास्ट में इमर्ज फॉर्म रामतेक और जो कुईन थी प्रभा प्रभा प्र साथ टेंपर इंडिकेट करते हैं फिनेटी जो है वैशनो सेक्ट दूरिंग केवल नर्संब रुद्र नर्संब जो ट्रेस करा था रैम टेक और जो बिल्ट दूरिंग दे रीजन ऑफ कुईन प्रभा वती गुपत अकुपेशन जो है अनिमल रेरिंग जो होती थी अनिमल वो वन ऑफ दा मेन ऑकुपेशन था रीमेन ऑफ सैवन जो स्पिशीज थी ऑफ डॉमेस्टिक अनिमल जो कैटल गोट शीप और जो बिग पिग कैटल होर्स और जो फाउल ट्रेस करेगे जो कॉपर प्लेट है इस्चू कर जाती थी कुइन प्रभावती गुपत जो भी एक् जो कनफर्म करता था एलिफैंट गॉड जो कॉमनली वर्शिप होते थी डिनेटी इन दोस टाइम वाकाटा का डाइनस्टी जो थी वो सक्सीड करी थी सत्वानोस को इन डिकें तीन से पांच सेंचरी और कंटम्परेरी थे गुपता रूलिंग इन दा नॉर्धन इंडिया विंद्या शक्ती जो ब्रामन चीफ्ट फांड होते चीफ चीफ टेन यो फांड होते थे वाकाटा का इंपायर के वाकाटा का रूलर जो फॉर्जड मैनी जो मैट्रीमोनियल एलाइंस थे उनके अधर डाइनस्टी के साथ डॉटर जो थी वो गुपता एंपरेर चंद गु और प्रभावती गुपता जो मैरी करी उनके वाकाटा का किंग जो दे रुद्र सेन टू वाकाटा का जो पैटरन थे आर्ट अर्टिटेक्चर और जो लेट्रेचर था वो फॉलो करते थे शैविट फेद और जो रॉकर्ट जो बुद्धिस्ट विहारा और चैत्याज अज जनता जो बेड़ हुए अंडर दा मैर्ट पैटने जो वाकाटा का किंग हरी सेन बुद्धिस मोनेस्टी इन दे निव्ज जो बोजा बोजा नाकोंडा और लिंगल लिंगला मेटा मोनेस्टी जो ट्विन रॉककट मोने बुद्धिस मोनेस्टी मिली है संकरम विलेज जो व बुद्धा जो consider कर ले जाते थे as a teacher और जो महायान थे जिसमें बुद्धिजम जो थे more devotional और वज्रियान वज्रियान और जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशनल मोर प्रैक्टिस था तंत्र और इस इसो थेट्रिक फॉर्म इस सो थेट्रिक फॉर्म में इनको करा जाता था विशाका पत्न जो famous रहा है बुद्धिस्ट साइड के लिए तोट तोटला कोंडा अपी कोंडा और जो बवी कोंडा मोग मोगल माल मोगल मारी मौनस्टी जो studio of inscription है जो रिकवर की गए है recent form of Buddhist मौनस्टी साइड जो है मोगा मोगाल मारी वेस्ट बेंगौल जो प्रिजेंस है और जो मोगली का विहारी का और जो यजन ना पिंडी कामे कामा हा विहार जो मौनस्टी डेट मौनस्टी डेट जो है 6th century से और यह functional रही तब तक 12th century तक जो प्रिजेंस ओफ दो मैंस्टी थी डेटिंग जो सेम पीरिट था विदिन दे सिंगल कंपॉंट जो यूनीक है Eastern India में मोगाल मारी जो लोकेटेड है लेफ्ट बैंक आफ जो सौरनेका रिवर है इन दे इन दिस्टिक आफ वेस्ट मादीनी पूर वेस्ट बंगॉल ये साइट कंसिडर किया थी लार्जेस्ट और जो ओल्डेस्ट अग्रोजिकल एक्षिवेशन इन दे वेस्ट मेंगॉल ये नोन एज धनता पूर जो बुद्धिस्ट मॉनस्टी है जो डॉक्मेंटेड ट्रेवल शीक शी होकी और जो चाइनीज बुद्धिस्ट मॉन्ग थे और स्कॉलर जूंग जांग होंस ही तो हुसंत तांग उसन तांग जो विजट हुए थी 7th संचुरी कीर्थी जिपा मॉनस्टी ये टिबेट मॉनस्टी है धामशाला ये बिल्ट हुए थी नाइन्टी 92 में जो हाउस है टिबेट एकसाइल मॉनक फ्रम टिबेट लमा यूरू मॉनस्टी यूंग दुरांग यूंग दुरांग जो तारपालिंग मॉनस्टी है लमा यूरू जो मॉस्ट इंशन मॉनस्टी है लड़क की और में सीट है और दिकुंग का गुरू ट्रेडिशन पॉलर नेम महा सिद्ध आचार नरूपा जो नहीं फाउंडेशन रखी दी इस मोनेश्टी की